Hey everyone, this is Shweta, welcome to UPSC Adda247। वापस आ गए हम आपके लिए एक नया सेशन लेके और आज हम डिस्कस करने वाले हैं हमारे इंडियन पॉलिटी का एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है फंडामेंटल ड्यूटीज, मूल कर्तव्य। आपके मौलिक कर्तव्यों के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं हमारे आज के सेशन में। तो जितने भी स्टूडेंट्स यहाँ पर जुड़े हुए हैं, जिन भी बच्चों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, फटाफट आप लोग चैनल सब्सक्राइब कर देंगे, वीडियो को लाइक कर देंगे और जितना ज़्यादा हो सके वीडियो को शेयर करिए और स्टूडेंट्स तक हमारी वीडियो पहुंचाइए। थोड़ा सा मैं यहाँ पर आपको बताना चाहूंगी क्या क्या हमारा टॉपिक चल रहा था और किस तरह से हम आगे बढ़ रहे हैं। तो सबसे पहले मैंने आपको पढ़ाना चालू किया था हिस्टोरिकल बैकग्राउंड। देखिए, मैं आपको बता रही थी कि पॉलिटी को बेसिकली हम तीन पार्ट्स में डिवाइड करके पढ़ते हैं। सबसे पहला सेक्शन जिसे हमने बोला था हिस्टोरिकल बैकग्राउंड, हिस्टोरिकल बैकग्राउंड या फिर इसे कहा जाता था ऐतिहासिक पृष्ठभूमि, यानी जब ब्रिटिश इंडिया में रूल कर रहे थे वो टाइम पीरियड, उस समय कौन-कौन से कानून बनाकर लेकर आते और उन कानूनों के माध्यम से कैसे भारत का शासन चलाया, वो हम इस टॉपिक में कवर करते हैं जिसका नाम है हिस्टोरिकल बैकग्राउंड या फिर ऐतिहासिक पृष्ठभूमि। सेकंड हमारा टॉपिक स्टार्ट हुआ था जिसमें हमने कवर किया था मेकिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। तो भाई अभी क्या आने वाला है, अभी आने वाला है आपका गणतंत्र दिवस 26 ऑफ जनवरी को आप सेलिब्रेट करेंगे रिपब्लिक डे। तो एक्चुअली वो जो आपका कॉन्स्टिट्यूशन जिस दिन लागू हुआ था 26 ऑफ जनवरी 1950, उस डेट को हम सेलिब्रेट करते हैं हर साल ही। और यही क्या है मेकिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, यानी वो संविधान बना कैसे था वो हम कवर करते हैं हमारे इस सेकंड टॉपिक में जिसका नाम है मेकिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन या फिर संविधान का निर्माण। थर्ड टॉपिक जो हमें कवर करना है इसका नाम है हमारा खुद इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, यानी तीसरा टॉपिक जो हम देखते हैं इसका नाम है भारत का संविधान या फिर इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन हम पढ़ना चालू कर चुके थे। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में जो हमने पहला पॉइंट कवर किया था वो था हमारा प्रियम्बल, यानी संविधान की प्रस्तावना हम ऑलरेडी देख चुके हैं, काफी डिटेल से मैंने आपको बताया है। सेकेंड टॉपिक हमने कवर किया था कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट्स को, मैंने आपको बताया था ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन में टोटल नंबर ऑफ पार्ट्स थे 22, लेकिन धीरे धीरे ये बढ़ते गए और अभी आपके टोटल नंबर ऑफ पार्ट्स कितने हो चुके हैं 25। इंपॉर्टेंट क्या है, ये पार्ट्स 22 के आगे दिखाई नहीं देते, 23, 24, 25 ऐसे नहीं दिखते हैं, बल्कि अभी बात करेंगे, दो मिनट रुके, बल्कि ये पार्ट्स जो है इन 22 पार्ट्स के अंदर ए बी सी करके जोड़ा गया है, जैसे पार्ट 4A, जैसे पार्ट, अ, 9A, 9B, 14A और एक पार्ट निकाला भी गया है। तो अगर आप ओवरऑल कैलकुलेट करते हैं और इन्हें काउंट करते हैं तो हमें total 22 parts, uh, sorry total number of parts कितने 25 दिखाई देते हैं। ओके, तो हमने एक एक करके पार्ट्स को पढ़ना चालू किया था। सबसे पहले मैंने संविधान का भाग एक बताया था, from article number one to article four, जो क्या बात करता है, बात करता है हमारे देश के टेरिटरी के बारे में, हमारे देश के स्ट्रक्चर के बारे में, इंडियन टेरिटरी के बारे में बताता है, या इंडियन टेरिटरी के अंदर में जो भी स्टेट है उनका रीऑर्गेनाइजेशन कैसे करना है, बाहर टेरिटरी के जो रीजन है उनको कैसे इंक्लूड करना है, इन सारे बारे में सभी प्रोविजन क्या है part one from article number one to article four. Second part है जिसका नाम है पार्ट टू, किस आर्टिकल से स्टार्ट होता है, from article number five to article number eleven, यानी संविधान के अनुच्छेद पांच से ग्यारह तक कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट टू में बात किया गया है किसके बारे में, सिटीजनशिप, नागरिकता। तो सबसे पहले भारत के बारे में बात किया, सेकंड भारत के नागरिकों के बारे में प्रोविजन किया गया पार्ट टू में, और थर्ड इसी से लिंक है इन लोगों के, भारत में रहने वाले लोगों के अधिकार, यानी part three of the constitution बात करता है आपके फंडामेंटल राइट्स की, from article number twelve to article number thirty five detail से आपके मौलिक अधिकारों को बताया गया है। एक स्टेप और हम आगे बढ़ गए। नेक्स्ट हमने डिस्कस किया था कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट फोर, जिसे आप बोलते हैं directive principles of state policy, DPSP के नाम से जानते हैं, राज्य के नीति निदेशक तत्व। तो ना केवल संविधान के भाग तीन में हमारे कर्तव्य, हमारे अधिकार लिखे गए, बल्कि संविधान के भाग चार में जो हमारा राज्य है, जो स्टेट है, उसके कर्तव्य भी लिखे कि ये तो लोगों के अधिकार है भाग तीन में, और इसके बाद भी आपका कर्तव्य है कि आप लोगों को धीरे धीरे पॉलिसीज के माध्यम से इन राइट्स को दीजिए। और फिर अब जो हम पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट फोर ए फंडामेंटल ड्यूटीज। तो आपको देखकर लग रहा होगा जी ये गड़बड़ कैसे हो गया, पार्ट फोर तक तो ठीक था, पार्ट फाइव आना चाहिए था, लेकिन बीच में हमें एक पार्ट दिखाई देता है जिसका नाम है पार्ट फोर ए, जो बात करता है fundamental duties of Indian citizens. Citizens क्यों बोला गया है? क्योंकि ये ड्यूटी केवल किसकी है, भारत के नागरिकों के राइट्स यहां पर बताए गए हैं। ओके, तो इंपॉर्टेंट है, आज हम आज के सेशन में यही डिस्कस करेंगे कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट फोर ए। तो यही हम आज के सेशन में कवर करने वाले, बहुत डिटेल से देखेंगे, सारे प्रोविजंस मैं बताऊंगी, लेकिन उसके पहले जितने भी स्टूडेंट्स जुड़े हुए हैं, जिन भी बच्चों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, फटाफट आप लोग चैनल सब्सक्राइब कर देंगे, वीडियो को लाइक कर देंगे और जितना ज्यादा हो सके वीडियो को शेयर करें। काफी बच्चे आ चुके हैं, तेजल जी, रॉकी राज, पी कुंज जी, अनिल सिंह, जय श्री कृष्ण जी नाम ही आपका, तेजल काकड़े, विशाल जी, सुषमा भारती, ओके, शुभम मौर्य और आकांक्षा जी, अपर्णा जी, अड्डा लवर, प्रवेश तिवारी, मनीष, अक्षत, अंकित, आ, सभी बच्चों को भाई वेरी गुड इवनिंग, राम राम, नमस्कार, सुरभि जी, आलोक जी, राज खान जी, सभी बच्चों को भाई very good evening. Copy paste मत करिए भाई, कॉपी मत करिए बार बार। रॉकी राज जी, देख लिया मैंने आपका कमेंट, नमस्कार भाई, सभी बच्चों को वेरी गुड इवनिंग। चलिए तो स्टार्ट कर देते हैं हमारे सेशन को, और कोई भी डाउट होगा तो आप लोग बताते रहेंगे। हाँ जी आकांक्षा जी गुड इवनिंग। और हिस्ट्री का लेक्चर मंडे ट्यूसडे वेंसडे तीन दिन हम देखते हैं, हमने देखा बहुत डिटेल से पढ़ा। अभी आज से हम पॉलिटी का सेशन कवर करेंगे। Okay Avani ji good evening, Durgesh ji good evening भाई। और जितना ज्यादा हो सके भाई वीडियो को उड़ाकर शेयर करें, केवल 28 बच्चे लाइव दिखा दे रहे हैं तो जल्दी से वीडियो शेयर करें। और जिन बच्चों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं करा है जल्दी से वीडियो लाइक करेंगे। और आज केवल हम फंडामेंटल ड्यूटीज नहीं बल्कि इससे रिलेटेड जो भी प्रोविजंस एग्जाम में जिनसे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं उन सभी टॉपिक को हम कवर करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा सेशन को और बातचीत का सिलसिला जारी रहेगा, बातचीत हम करते रहेंगे। तो एक एक करके पहले हम फंडामेंटल ड्यूटीज को देखेंगे। और देखिए हिंदी इंग्लिश दोनों में तो बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है। अभी मैं आपको मौलिक कर्तव्यों के बारे में, ये कहाँ से आया, क्या प्रोविजन था, क्यों इसको कॉन्स्टिट्यूशन में अलग से लाया गया, इन सारी चीजों का डिस्कशन कराने वाली हूं। एमसीक्यू होगा मैम, बिल्कुल होगा रॉकी राज जी, आज नहीं कल के सेशन में एमसीक्यू होगा। पहले थ्योरी पढ़िए देन आप एमसीक्यू पर जाइए। ओके, तो अभी हम पढ़ने वाले हमारे मौलिक कर्तव्य फंडामेंटल ड्यूटीज के बारे में। सबसे पहला पॉइंट क्या बोल रहा है फंडामेंटल ड्यूटीज के बारे में? Though the rights and duties of the citizens are correlative and inseparable, the original constitution contained only the fundamental rights, not the fundamental duties. Important point है, ध्यान से सुनेंगे। बोल रहा है आपका कि जो नागरिकों के अधिकार हैं, जैसे मेरा कुछ राइट है और नागरिकों के कर्तव्य, यानी मेरा कुछ कर्तव्य भी है। अगर भाई मुझे एकेडमी सैलरी दे रही है तो मेरा कर्तव्य है कि मैं अच्छा परफॉर्म करूं, है ना। अगर मुझे राइट मिल रहा है तो मुझे ड्यूटी भी अपनी प्ले करनी पड़ेगी, वो ड्यूटी भी निभाना पड़ेगा। तो एग्जैक्टली यहां पर बोल रहा है कि हमारे देश के नागरिकों के अधिकार और कर्तव्य दोनों एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। अधिकार देने का मतलब ये कि अगर आप किसी को कोई राइट they रहे हो तो इसका मतलब है आप उसका कुछ काम भी बोलोगे, उसका कुछ कर्तव्य भी बताओगे। अगर आप केवल किसी को राइट्स ही दे रहे हो, उसकी कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज, उसकी कुछ ड्यूटीज नहीं बता रहे हो, तो ये इररिस्पॉन्सिबल हो जाएगा पर्सन। और ऐसा ही हमें दिखाई दिया कि हमारे अधिकार और कर्तव्य दोनों एक दूसरे से संबंधित है, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन ने पार्ट थ्री में हमारे अधिकारों की तो बात की, लेकिन कहीं भी हमारे कर्तव्यों के बारे में मेंशन नहीं था। कहां मेंशन नहीं था? ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन। ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन कौन सा भाई? 26 ऑफ जनवरी, सॉरी या मैं बोलूं 26 ऑफ नवंबर 1949 का जो आपको कॉन्स्टिट्यूशन दिखाई देता है, इस कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं भी मेंशन नहीं था आपके फंडामेंटल ड्यूटीज के बारे में। तो यहां पर यही लिखा है, नागरिकों के अधिकार और कर्तव्य परस्पर संबंधित है, अविभाज्य है, लेकिन इसके बावजूद जो हमारा ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन था उसमें अधिकार तो दिए थे लेकिन कर्तव्य नहीं दिए गए थे। ओके, यहां तक सभी को क्लियर है।
एक स्टेप और आगे बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट क्या बोल रहा है, in other word the framers of the constitution, यानी जिन्होंने संविधान को बनाया। किसने संविधान को बनाया? आ, हमारे संविधान को बनाया था हमारी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली, संविधान सभा ने। तो यहां पर यही बात बोल रहा है, in other words the framers of the constitution did not feel it necessary to incorporate the fundamental duties of the citizens in the constitution. तो यहां पर बता रहा है कि जो हमारे संविधान सभा के सदस्य थे उनको ऐसा आवश्यक नहीं लगा कि हम नागरिकों के मौलिक कर्तव्यों को भी संविधान में सम्मिलित करें। तो उन्हें ऐसा जरूरत नहीं लगा कि लोगों के कर्तव्य लिखने चाहिए, उन्हें लगा भाई इनके कर्तव्य ये खुद ही रोल प्ले करेंगे। तो कहीं भी हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में फंडामेंटल ड्यूटीज के बारे में कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने मेंशन नहीं किया था। ओके, ये जस्ट हम, आ, भूमिका बांध रहे हैं, थोड़ा फाउंडेशन स्ट्रॉन्ग करते हैं, फिर हम आगे बढ़ेंगे। Next, however they incorporated the duties of state in constitution in the form of directive principles of the state policy. तो हमारी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली कितनी समझदार थी, हमारी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने हमारे कर्तव्य तो नहीं बताए कि भाई ये देश के नागरिक हैं, इनके अधिकार बताए कि भाई हमारे क्या-क्या राइट्स होंगे, लेकिन हमारे कोई भी कर्तव्य नहीं बताए। इसके ऑपोजिट अगर हम देखें तो हमारी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने देश का कर्तव्य बताया कि देश का क्या कर्तव्य होगा, हमारी सरकार, हमारी विधायिका, हमारी जो भी एग्जीक्यूटिव बॉडीज होती हैं उन सभी के क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज है, क्या कर्तव्य है, वो बताया, हमारे अधिकार बताए, लेकिन हमारा कर्तव्य नहीं बताया। इंटरेस्टिंग है ये, ठीक है। तो यही थर्ड पॉइंट आपका मेंशन किया है। हालांकि उन्होंने भले हमारे कर्तव्य नहीं बताए लेकिन ला-, राज्य का कर्तव्य बता दिया। कहां पर? कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट 4 में, जिसको बोला गया आपका directive principles of state policy, राज्य के नीति निदेशक तत्व। ओके, सभी के समझ में आ गया? चलिए जी, यहां तक ओके। अब भाई ये तो आपने देखा कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने क्या किया। अमित जी गुड इवनिंग भाई, चलिए गुड इवनिंग रानी साहू जी, अंकित यादव जी, जितने स्टूडेंट्स यहाँ पर जुड़े हुए हैं, जिन बच्चों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, पहले फटाफट चैनल सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे, उड़ा के वीडियो को शेयर करिए ताकि और स्टूडेंट्स भी हमारे सेशन को ज्वाइन कर सके, इसका बेनिफिट उठा सके। ओके, तो नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पर क्या बता रहा है, अब फंडामेंटल ड्यूटी जोड़ा नहीं संविधान सभा ने, संविधान सभा ने हमारे अधिकार दिए, देश का कर्तव्य दिया, लेकिन हमारे कोई कर्तव्य नहीं लिखे। ये बात आपको क्लियर हो गई। एक स्टेप और आगे बढ़ते हैं। The fundamental duties in the Indian constitution are inspired by the constitution of USSR. Okay, Soviet संघ जिसे आज आप रूस बोलते हैं, एक्चुअली वो हमें एक सोवियत संघ का सबसे बड़ा राज्य जो होता था उसके रूप में दिखाई देता है। सोवियत संघ एशिया और यूरोप के काफी सारे देशों का एक ग्रुप था, एक फेडरल स्ट्रक्चर था, लेकिन बाद में ये टूट जाता है और इसमें से केवल रशिया ही हमें एक बड़े राज्य के रूप में अलग से देश बनता हुआ दिखाई देता है, बाकी छोटे-छोटे भी देश बनते हुए दिखते हैं। तो एक्चुअली ये किसकी बात कर रहा है? ये सोवियत संघ की बात कर रहा है, ना कि रूस की। तो यहां पर बोल रहा है कि ये कॉन्सेप्ट लिया कहां से, हमारी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को आइडिया कहां से आया। The fundamental duties in Indian constitution are inspired by the constitution of USSR. तो एक्चुअली ये मौलिक कर्तव्य का आइडिया हमने कहां से लिया है? एक देश जिसका नाम है सोवियत संघ, वो जो ग्रुप था, वो जो संघ था, वहां से हमने आइडिया लिया, क्योंकि उन्होंने अपने कॉन्स्टिट्यूशन में ना केवल राइट्स बताए थे बल्कि लोगों की ड्यूटीज भी बताई थी कि केवल आपको अधिकार ही नहीं मिलेगा बल्कि आपके कर्तव्य भी है, आपको काम भी करना पड़ेगा। तो एक्चुअली ये आइडिया हम कहां से लेते हैं, ये इंस्पिरेशन हमें कहां से मिलती है? यूएसएसआर के कॉन्स्टिट्यूशन से। नेक्स्ट बोल रहा है यहां पर, notably none of the constitutions of major democratic countries like USA, Canada, France, Germany, Australia and so on space, is, uh, sorry, specifically, uh, contain a list of duties of citizens. बोल रहे हैं कि अगर आप इंडिया का कंपैरिजन अदर कंट्रीज से करें तो हमें विश्व के और जितने भी लोकतांत्रिक देश दिखे, लोकतांत्रिक देश जिस देश का शासन लोग खुद चलाते हैं, लोगों का शासन चलाना मतलब जैसे इलेक्शन आ रहे हैं तो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली इलेक्शन के माध्यम से आप ही अपने शासक को चुनते हैं, उसे ही बोला जाता है डेमोक्रेटिक नेशन या फिर लोकतांत्रिक देश। ओके, तो ये बोल रहा है कि अगर आप कंपेरेटिवली विश्व के और डेमोक्रेटिक नेशंस को देखें, फॉर एग्जांपल यूएसए हो गया, कनाडा हो गया, फ्रांस हो गया, जर्मनी हो गया, ऑस्ट्रेलिया हो गया, तो इन देशों में हमें फंडामेंटल ड्यूटीज नहीं दिखाई देती है। तो बेसिकली जो डेमोक्रेटिक नेशंस होते हैं वहां पर हमें बहुत कम इस तरह की व्यवस्था दिखाई देती है। एक इसका एक्सेप्शन है Japanese constitution. Japanese constitution is perhaps the only democratic constitution in the world which contain a list of duties of citizens. तो हमें जापान का एक ऐसा संविधान दिखाई दे रहा है या लोकतांत्रिक देशों में एक ऐसा एकमात्र या कुछ और होंगे लोकतांत्रिक देश दिखाई दे रहा है जो कि लोगों के कर्तव्य बताता है, अदरवाइज बाकी डेमोक्रेटिक नेशन में लोगों के कर्तव्य नहीं बताए हैं। तो किस तरह के देशों में लोगों की ड्यूटीज को बताया जाता था, जहां से इंडिया जो कि खुद एक डेमोक्रेटिक नेशन है उसने ये आइडिया लिया, इंस्पिरेशन लिया है। तो यहां पर बता रहा है the socialist country ऐसे देश जो कि समाजवादी विचारधारा पर आधारित होते हैं। समाजवादी विचारधारा मतलब ऐसा देश जो समाज के हित में काम कर रहा है, पब्लिक वेलफेयर के लिए काम कर रहा है। फॉर एग्जाम्पल सोवियत संघ, फॉर एग्जाम्पल आज इंडिया ने भी सोशलिस्ट स्ट्रक्चर को अडॉप्ट किया है। मैंने आपको प्रियम्बल में पढ़ाया था ये टर्म जिसको बोला जाता है सोशलिस्ट। ओके, तो भारत एक समाजवादी देश को रिप्रेजेंट करता है। समाजवादी देश यानी समाज के जो दो तबके हैं जिनके बीच में ज्यादा गैप हो गया, इसको धीरे धीरे कम करना। कम करने के लिए भाई इसको तो नीचे नहीं लाओगे, इसको ऊपर ले जाओगे, यानी जो भी सोशलिस्ट नेशन होता है वो धीरे धीरे इसको ऊपर ले जाता है। जो पिछड़ गया है तबका इकोनॉमिकली, सोशली, पॉलिटिकली उनको धीरे धीरे ऊपर लेवल पर लेकर जाता है। और यहां पर यही बोल रहा है, क्या बोल रहा है कि ये जो हमें ड्यूटीज दिखाई देती हैं एक्चुअली ये सोशलिस्ट नेशन का एक फीचर होता है। तो जो भी समाजवादी देश होते हैं वो देशों का ये कैरेक्टरिस्टिक होता है कि वो अपने नागरिकों के केवल अधिकार नहीं लिखते हैं, क्योंकि समाजवादी देश है तो वो वहां के लोगों के कर्तव्य भी लिखते हैं कि आपकी ये ड्यूटीज भी होगी। तो यहां पर यही लिखा है कि एक्चुअली डेमोक्रेटिक नेशन में हमें नहीं बराबर दिखाई देता है। मैंने एग्जाम्पल दिया, एक एग्जाम्पल दिया जहां दिखाई देता है जापानी संविधान, और ये बेसिकली किस जगह पर बेसिकली दिखाई देते हैं तो वो है आपका कौन सा सोशलिस्ट नेशन में हमें इस तरह की व्यवस्था दिखाई देती है। ओके, यहां तक क्लियर है, सभी के समझ में आ गया। चलो जी, ये तो हमने यहाँ पे बेसिक कवर किया, जो भी छोटे मोटे पॉइंट्स थे वो हमने देखे ताकि आपका फाउंडेशन स्ट्रांग हो जाए। तो आप कभी भी आपसे एग्जाम में या कहीं भी कोई पूछ रहा है फंडामेंटल ड्यूटीज के बारे में, तो आप बहुत सिंपल लैंग्वेज में बोलेंगे कि ये जो हमारे मौलिक कर्तव्य होते हैं इसके बारे में हमें कुछ कुछ चीजें पता है। क्या पता है? ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं था, ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन में हमारे राइट्स दिए, स्टेट की ड्यूटीज दी, लेकिन हमारे ड्यूटीज को इंक्लूड नहीं किया गया। ओके, और कैसे ये किन देशों में दिखाई देता था तो हमने डिस्कस किया, यूएसएसआर से हमने कॉन्सेप्ट लिया, लेकिन ये हमें किस तरह के देशों में दिखाई देता है, डेमोक्रेटिक नेशन में नहीं। एक्सेप्शन है जापान का कॉन्स्टिट्यूशन, कुछ और ऐसे एक्सेप्शंस मिल सकते हैं, अदरवाइज हमें ये सोशलिस्ट नेशन का स्ट्रक्चर है वहां पर दिखाई देते हैं कि फंडामेंटल राइट्स और ड्यूटीज दोनों बताई जाएंगे। अब चलो, ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन में तो ये था नहीं, यानी जो संविधान आपने तैयार किया ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ नवंबर 1949 को, उस संविधान में तो ये व्यवस्था थी नहीं। तो एक्चुअली ये सिस्टम आपको कहां दिखाई दिया है, कब से इसे इंट्रोड्यूस किया गया हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में, तो इसे हम देखने वाले हैं ओके, जल्दी से भाई फटाफट जितने बच्चे यहाँ शेयर जुड़े हुए हैं, जितने बच्चे यहाँ शेयर है, जितने बच्चे यहाँ जुड़े हुए हैं, जिन बच्चों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, फटाफट आप चैनल सब्सक्राइब कर देंगे, वीडियो को लाइक कर देंगे और जितना ज़्यादा हो सके उड़ा के वीडियो शेयर करें। 43 पर अटके हुए हैं, स्पेशल आपके लिए पॉलिटी की क्लासेस कंडक्ट कराई जा रही हैं, तो भाई थोड़ा सा सपोर्ट दिखाइए, वीडियो को शेयर करिए, लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलिए जी आगे बढ़ जाते हैं। ये कॉन्सेप्ट कब लाया गया इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में, तो उसके लिए हम पढ़ेंगे स्वर्ण सिंह कमेटी के बारे में या स्वर्ण सिंह समिति के बारे में। अगर state pcs के पॉइंट ऑफ व्यू से जो जरूरी है वो मैंने आपको लिख दिया है यहाँ पर, मैं थोड़ा सा आपको यहाँ पे समझाऊंगी। In 1976 the Congress party set up the Sardar Swaran Singh committee to make recommendations about the fundamental duties, the need and necessity of which was felt during the operation of internal emergency from 1975 to 1977. बहुत इंटरेस्टिंग है, मैं आपको बता दूं एक्चुअली क्या होता है। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का एक आर्टिकल है, एक नहीं मैं आपको बोल देती हूँ, कॉन्स्टिट्यूशन का एक पार्ट है जिसका नाम है पार्ट 18। संविधान के भाग 18 में हमें आर्टिकल नंबर सॉरी भाग 18 में from article number 352 to article number 360 detail से दिखाई देता है क्या आपके इमरजेंसी प्रोविजन। इमरजेंसी क्या है? कोई नॉर्मल सिचुएशन नहीं है, देश में भी कभी ऐसी स्थिति आ सकती है जबकि सिचुएशन नॉर्मल नहीं रहती है, पॉजिटिव नेगेटिव कुछ भी अनस्टेबिलिटी हमें दिखाई देती है। तो इसके लिए अनुच्छेद 352 से 360 तक व्यवस्था की गई है, जहां पे आर्टिकल 352 बात करता है नेशनल इमरजेंसी की, आर्टिकल नंबर 356 बात करता है प्रेसिडेंट रूल या फिर इसे कहा जाता है कॉन्स्टिट्यूशनल इमरजेंसी, और लास्ट है आर्टिकल नंबर 360 जो बात करता है फाइनेंशियल इमरजेंसी या वित्तीय आपातकाल की। ओके, यहां तक क्लियर है? चलो जी आगे बढ़ जाते हैं। आर्टिकल 352 को हमें फोकस करना है। अनुच्छेद 352 हमारे संविधान का बोलता है, उस समय के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर मैं बात करूं, आज चेंज हो चुका है, उस समय ऐसा लिखा हुआ था 352 में कि तीन सिचुएशन में से कोई भी एक सिचुएशन अगर क्रिएट होती है या क्रिएट होती हुई दिखाई देती है, यानी अगर ऐसी परिस्थितियां हैं या फिर ऐसी परिस्थितियां बनती हुई दिखाई देती है, कौन कौन सी? सबसे पहले किसी देश के साथ हमारा वॉर चल रहा हो, किसी देश के साथ हमारा युद्ध चल रहा हो। दूसरी सिचुएशन, किसी देश ने हम पर आक्रमण कर दिया हो, अचानक से हमला कर दिया हो, जिसे आप बोलते हैं एक्सटर्नल एग्रेशन, एक्सटर्नल एग्रेशन या फिर आप क्या बोलोगे, बाह्य विद्रोह। ओके, तो यहां पर, यहां पर क्या लिखना है, बाह्य आक्रमण, विद्रोह नहीं सॉरी, बाह्य आक्रमण, ठीक है, ओके, और तीसरा जो यहाँ पे रीजन उस समय लिखा था, उस रीजन का क्या नाम था? आंतरिक अशांति, उसे बोला गया था इंटरनल डिस्टर्बेंस। देखिए तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 352 बोलता है कि अगर पूरे देश या देश, देश के किसी भाग में किसी और देश के साथ वॉर हो या वॉर जैसी सिचुएशन हो, किसी और देश ने अचानक से हमला कर दिया है या हमला करने की परिस्थिति बनी हुई है, या फिर देश के अंदर ही देश के लोग इंटरनल डिस्टर्बेंस क्रिएट कर रहे हैं, आंतरिक अशांति क्रिएट कर रहे हैं, तो ऐसी सिचुएशन में प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के पास पावर है अंडर आर्टिकल 352 कि वो नेशनल इमरजेंसी अनाउंस कर सकते हैं। किसके कहने पे? प्राइम मिनिस्टर के कहने पे। उस समय ये व्यवस्था थी। अब भाई नेशनल इमरजेंसी लगने पे क्या आता है? नेशनल इमरजेंसी लगने पे सारी की सारी पावर जो होती है, क्योंकि हमारा देश का स्ट्रक्चर कैसा है, क्वासी फेडरल, यानी एक्चुअली हमारे देश में सेंटर और स्टेट्स के बीच में पावर का डिस्ट्रीब्यूशन दिखाई देता है। लेकिन इमरजेंसी की प्रोविजन, इमरजेंसी प्रोविजन लगते ही सारी की सारी पावर कैसे आ जाती है? सेंटर के हाथ में। हमारा जो फेडरल स्ट्रक्चर है वो यूनिटरी स्ट्रक्चर में कन्वर्ट हो जाता है, सारी शक्तियां केंद्र के हाथ में आ जाती है और केंद्र इस सिचुएशन को कंट्रोल करती है। और इसके अलावा क्या होता है, इमरजेंसी के कुछ बेनिफिट भी हैं। क्या बेनिफिट्स है मैं आपको बता दूं। अगर नेशनल इमरजेंसी देश में लगी हुई है और आपको पता है हमारे देश का सिस्टम कैसा है, पार्लियामेंट्री सिस्टम, संसदीय व्यवस्था। संसदीय व्यवस्था वो व्यवस्था होती है जिसमें देश की सरकार कहां से बनती है? संसद के अंदर से बनती है। और इसी तरह का स्ट्रक्चर हमें दिखाई देता है। पार्लियामेंट के दो हाउस है, लोकसभा, राज्यसभा। और लोकसभा का इलेक्शन जिसे आप बोलते हैं जनरल इलेक्शन, डायरेक्ट इलेक्शन, हर पांच साल पे नॉर्मली कंडक्ट होता है। इस लोकसभा के इलेक्शन में जिस पार्टी को मेजॉरिटी में सीट मिलती है वही पार्टी बाहर जाके क्या बनाती है बच्चों? सरकार का निर्माण करती है। और अगर नेशनल इमरजेंसी लगी हुई है और उसी बीच, क्योंकि सरकार कब तक है? जब तक लोकसभा, और लोकसभा का कार्यकाल नॉर्मली कितना होता है? फाइव ईयर का होता है। लेकिन इस बीच अगर हमारे देश में आपातकाल लग गया, युद्ध चल रहा है, आक्रमण हो गया या आंतरिक अशांति, कोई भी कंडीशन है, तो भाई इलेक्शन नहीं कराया जा सकता। इलेक्शन नहीं कराया जा सकता तो पांच साल में लोकसभा खत्म हो जाएगी, तो सरकार भी निपट जाएगी। तो इसके लिए कॉन्स्टिट्यूशन में प्रोविजन है कि इमरजेंसी अगर लगा रहेगा तो ऐसी सिचुएशन में अगर लोकसभा का कार्यकाल पूरा होता है तो लोकसभा के कार्यकाल को एक बार में एक साल के लिए एक्सटेंड किया जा सकता है, एक बार में एक वर्ष के लिए बढ़ाया जा सकता है। एक वर्ष बढ़ाने का मतलब है कि सरकार और एक साल तक बिना इलेक्शन काम करेगी, और अगर फिर भी इमरजेंसी खत्म नहीं होती तो फिर इसे एक साल एक्सटेंड कर दिया जाएगा, एक एक साल करके कितनी ही आगे तक पार्लियामेंट इसे बढ़ा सकती है। अभी ये इतनी कहानी क्यों कही गई? क्योंकि हमें इस कमेटी के बारे में पढ़ना है, और इस कमेटी के बारे में पढ़ते हुए हमें एक चीज दिखाई दी, इंटरनल डिस्टर्बेंस की वजह से हमारे देश में लगाई गई थी इमरजेंसी। होता क्या है, 1975 के आसपास हमें दिखाई दिया इंदिरा गांधी गवर्नमेंट का जो पांच साल का कार्यकाल पूरा होने वाला था और उन्होंने अपने कार्यकाल में रहते हुए 1971 से 75 तक जो भी उनकी पॉलिसीज थी उससे भारत के लोग बहुत ज़्यादा खुश नहीं थे और ऐसी सिचुएशन में लोग वेट कर रहे थे कब हो इलेक्शन और हम दिखाए यहाँ पर सरकार को अपनी ताकत दिखाए। इंदिरा गांधी गवर्नमेंट समझ चुकी थी कि भाई देश में हमारे खिलाफ विद्रोह का माहौल है और ऐसे सिचुएशन में हो सकता है कि अगर अभी इलेक्शन हो जाए तो हमारी सरकार पलट सकती है। और उन्होंने किस बेसिस पर, इंटरनल डिस्टर्बेंस के बेसिस पे कि देश में आंतरिक अशांति फैली हुई है और इस आधार पे, क्योंकि इंटरनल डिस्टर्बेंस का कोई डेफिनेशन तो नहीं है, हाँ कुछ विद्रोह तो हो रहा था सरकार के खिलाफ, तो देश में आंतरिक अशांति फैली हुई है, इस आधार पर हमारे प्राइम मिनिस्टर इंदिरा गांधी ने सजेशन दिया प्रेसिडेंट को और प्रेसिडेंट ने आर्टिकल 352 का यूज करके इंपोज कर दिया क्या, नेशनल इमरजेंसी। कौन से वाला, इस आधार पर। ओके, ये नेशनल इमरजेंसी लगा 1975 में, एक साल का कार्यकाल एक्सटेंड हो गया, इलेक्शन नहीं हुआ, 1976 तक एक्सटेंड हुआ, 1976 में फिर से एक साल का कार्यकाल एक्सटेंड हुआ 1977 तक, और फाइनली 1977 में वापस से इमरजेंसी खत्म हुई और लोकसभा के जनरल इलेक्शन हुए और उस इलेक्शन में पहली बार कांग्रेस से अलग, यानी 1951-52 के चुनाव के बाद पहली बार हमें दिखाई देता है कि 1977 में कांग्रेस से अलग देश में सेंटर में जनता पार्टी की गवर्नमेंट बनती हुई दिखाई देती है, मोरारजी देसाई हमारे प्रधानमंत्री बनते हैं। ओके, ये तो सारी स्टोरी आपने समझ ली। अभी काम का पॉइंट क्या है कि ये नेशनल इमरजेंसी में ही ये कमेटी का फॉर्मेशन किया गया था। एक चीज मैं आपको यहाँ पे और क्लैरिफाई कर दूं, क्योंकि ये मैं उस समय की कहानी बता रही हूँ, मैंने उस समय का स्टेटस बताया। एक्चुअली बाद में हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट करके लिख दिया गया कि ये आंतरिक अशांति की जगह फोर्टी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 1978 लाया गया, संविधान में चौवालीसवां संशोधन किया गया 1978 में, और इस संशोधन के द्वारा व्यवस्था कर दी गई कि आंतरिक अशांति नहीं, क्योंकि जब ये इमरजेंसी इंपोज की गई थी जनता पार्टी गवर्नमेंट के जो मेंबर्स थे उनकी बहुत कुटाई हुई थी इन दो सालों में। तो जैसे ही उनकी सरकार बनी 1977 में, सबसे पहले उन्होंने इंटरनल डिस्टर्बेंस वाले कंडीशन को हटाया और इसकी जगह क्या लिखा, आर्म्ड रिबेलियन, सशस्त्र विद्रोह, यानी नॉर्मल अशांति नहीं, अगर देश में हथियार सहित विद्रोह होती हुई सिचुएशन दिखाई दे रही है तब जाके आप ये इमरजेंसी इंपोज करते हैं। ना केवल इतना लिखा बल्कि ये भी लिख दिया कि अब प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया केवल प्राइम मिनिस्टर नहीं, बल्कि जो पूरी कैबिनेट होती है, कैबिनेट मिनिस्ट्री के जो मेंबर्स होते हैं, जो मंत्री होते हैं, कैबिनेट मंत्री, उनके हस्ताक्षर करने के बाद इस तरह की इमरजेंसी को इंपोज करेंगे। काफी सारे चेंजेस किए गए थे इस फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट से, हमें वहां नहीं जाना है, हम पढ़ेंगे उसे इमरजेंसी जब मैं प्रोविजन आपको कवर कराऊंगी। फिलहाल मैं आ जाती हूं अपने टॉपिक पर। तो इमरजेंसी समझ में आ गई, 1975 से 1977 तक कंटिन्यूअस हमें राष्ट्रीय आपातकाल दिखाई दिया। चलो जी, अब आ जाते हैं हम स्वर्ण सिंह कमेटी पे, क्योंकि इंदिरा गांधी गवर्नमेंट का कहना था देश के लोग नालायक हो गए हैं, देश के लोग अशांति फैला रहे हैं, क्योंकि देश के लोगों को, अगर मैं आपको एक घर की स्टोरी बताऊं, जैसे फॉर एग्जाम्पल आपने घर के बच्चे के खूब सारे राइट्स दे दिए कि भाई ये हमारे घर का बच्चा है और ये घर के बच्चे के ये ये अधिकार है, कि अधिकार क्या है, इसको अच्छी शिक्षा देना, इसको अच्छा स्वास्थ्य देना, अच्छा पोषण देना, ये इसका अधिकार है जो इसको मिलना चाहिए, ठीक है। और माँ बाप का कर्तव्य, उनके कुछ कर्तव्य भी लिख दिए कि भाई ये माँ बाप का कर्तव्य है, समय समय पे इनके बर्थडे पे इनको गिफ्ट दिलाएंगे, इनको जब थोड़े बड़े होंगे मोबाइल फ़ोन देंगे, ये सब आपके बेसिक कर्तव्य है जो आपको साथ के साथ जैसे जैसे आपके पास संसाधन होंगे आप इनको प्रोवाइड कराते जाएंगे। ऐसा ही हमारा कॉन्स्टिट्यूशन था। पार्ट थ्री ने हमारे राइट्स बता दिए, जैसे बच्चे के अधिकार बताए गए थे, और पार्ट फोर ने देश का कर्तव्य बता दिया, जैसे माता पिता के कर्तव्य बताए थे, लेकिन उस बच्चे का काम तो बताया नहीं, तो बच्चा क्या निकल गया, नालायक निकल गया। उसको केवल उसके राइट्स मिल रहे हैं और घर वाले सारी अपनी ड्यूटीज पूरी करें, बच्चे को अपने काम नहीं बताया कि भाई जब हम पढ़ा लिखा रहे तो पढ़ लिख के आपको स्टेबल होना है, उसका कर्तव्य नहीं बताया। तो ऐसा ही इंदिरा गांधी गवर्नमेंट का कहना था कि भाई ये आंतरिक अशांति के कारण मुझे इमरजेंसी इंपोज करनी पड़ी, उसका कहीं ना कहीं रीजन है कि लोगों को एक्चुअली उनकी ड्यूटीज नहीं पता है। और इसी वजह से 1976 में, यानी इमरजेंसी इंपोज करने के एक साल बाद 1976 में कांग्रेस पार्टी ने मौलिक कर्तव्यों के बारे में सिफारिश करने के लिए सरदार स्वर्ण सिंह कमेटी की स्थापना की। ओके, और इस कमेटी ने अपने आ, और इस कमेटी को बोला कि ये जो आंतरिक अशांति के आधार पर इमरजेंसी इंपोज की गई है, आप इसको देखिए और देखकर बताइए कि भाई क्या हमें करना चाहिए कि वापस से इस तरह की व्यवस्था क्रिएट ना हो। ओके, सभी के समझ में आ गया। अब भाई स्वर्ण सिंह समिट, समि, स्वर्ण सिंह कमेटी ने काम किया। The committee recommended the inclusion of a separate chapter of the fundamental duties in the constitution. जो हमारी कमेटी थी उसने क्या दिया, सजेशन दिया, अपनी रिपोर्ट दी, और रिपोर्ट में उन्होंने बोला कि भाई अशांति तभी नहीं फैलेगी जब इनको काम देंगे, तो आप इनको इनकी ड्यूटीज दीजिए। और ड्यूटी के लिए स्वर्ण सिंह समिति ने सिफारिश किया कि कॉन्स्टिट्यूशन में हमें एक अलग चैप्टर के रूप में, संविधान में एक अलग भाग के रूप में लोगों के कर्तव्य को जोड़ना चाहिए, in of a separate chapter on fundamental duties in the constitution. तो ये थी सरदार स्वर्ण सिंह कमेटी की रिपोर्ट, जिस रिपोर्ट में इन्होंने ये बात बोली थी। ये बताइए, यहां तक समझ, यहां तक समझ में आ गया? किसी को कोई डाउट है तो बोलिए, अदरवाइज हम आगे बढ़ते हैं। और हाँ, जितने स्टूडेंट जुड़े हुए हैं, जिन भी बच्चों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, फटाफट आप लोग चैनल सब्सक्राइब कर देंगे, वीडियो को लाइक कर देंगे और जितना ज्यादा हो सके वीडियो को शेयर करिए। लाइक्स बहुत कम दिखाई दे रहे हैं, लाइव जितने बच्चे फटाफट एक बार वीडियो लाइक कर देंगे, चैनल सब्सक्राइब कर देंगे और टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करना मत भूलिएगा जिसका नाम है I S P C S by Adda 24/7। Okay, यहां तक? हाँ जी मृत्युंजय जी, जपनाम, यहां तक क्लियर है? आया कि गया? आ, मैम हम पापा से अपना अधिकार मांगते हैं तो टाइम टाइम पे मेरा कुटाई हो जाता है। बिल्कुल, तो कुटाई ही होगा। पापा लोग खुद अधिकार दे रहे हैं आपको पढ़ने के लिए, आपको मोबाइल फ़ोन दे रखा है, ऑनलाइन पढ़ाई कर रहे हो, और कितना राइट चाहिए? तो एक्चुअली पेरेंट लोग आपको राइट दे रहे हैं, ठीक है। अभी जो आप मांग रहे हो वो आपके राइट नहीं है, वो आपकी चाहत है, इच्छा है कि भाई मुझे ये भी दे दो, ये भी दे दो। तो कुटाई होगी, करनी चाहिए, तभी आप सुधर कर रहोगे, ठीक है। चलिए, डाउट मैम, हाँ अंकित यादव जी बताइए क्या दिक्कत है? हाँ जी, उड़ा के शेयर करो, बहुत बढ़िया भाई। चलिए आ गया है कुछ बच्चों को, कुछ बच्चों को डाउट है, जिनको डाउट है आप लोग कमेंट सेक्शन में फटाफट लिख देंगे। काजल जी गुड इवनिंग भाई। और जिन भी बच्चों ने अभी तक वीडियो लाइक नहीं करा, लाइक करिए, चैनल सब्सक्राइब करें। आगे बढ़ जाते हैं। स्वर्ण सिंह कमेटी ने क्या सिफारिश की? ये तो बोला स्वर्ण सिंह कमेटी ने कि अलग चैप्टर के रूप में फंडामेंटल ड्यूटीज को रखिए, लेकिन कैसे रखिए, क्या कितने फंडामेंटल ड्यूटीज रखने चाहिए, ठीक है। तो एक्चुअली स्वर्ण सिंह समिति जो थी इसने सिफारिश की थी कि भाई आप देश के जो भी नागरिक है, इंपॉर्टेंट क्या है, इंपॉर्टेंट पॉइंट ध्यान रखो कि ये जो मूल कर्तव्य हैं वो केवल और केवल सिटीजन्स के लिए होते हैं। भाई आपका जो कर्तव्य है कि भाई हमारे जो बच्चे हैं इनका ये कर्तव्य होना चाहिए कि ये पढ़ लिख कर अपने माता पिता का भरण पोषण करें, उन्हें अच्छी लाइफ दे। अब ये कर्तव्य केवल आप ही के बच्चों का होगा, अब आप पड़ोसी के बच्चों के कर्तव्य नहीं लिख सकते कि भाई तुम पढ़ लिख कर आके हमारा भरण पोषण करना। तो ऐसे ही भारत में लोग रहते हैं, लोग मतलब नागरिक भी हैं, विदेशी भी हैं। तो एक्चुअली ये जो स्वर्ण सिंह कमेटी ने सिफारिश दी थी फंडामेंटल ड्यूटी की, ये केवल हमारे भारत के नागरिकों के लिए थी, ना कि लोगों के लिए, सभी के लिए नहीं था, केवल इंडियन सिटीजन्स के लिए था। अपने बच्चों से तो उम्मीद करोगे कि ये अपना कर्तव्य पूरा करेंगे, तो ये ध्यान रखना है। स्वर्ण सिंह कमेटी ने अपनी रिपोर्ट में क्या कहा, इनके द्वारा कहा गया कि ये हमारे देश के नागरिकों के लिए मैं लिख रहा हूं ये आठ कर्तव्य, और इन आठ कर्तव्यों को आपको संविधान में एक अलग चैप्टर के रूप में जोड़ना चाहिए। ये इन्होंने सजेशन दे दिया, ये इनका काम हो गया। अब सजेशन देने के बाद क्या होता है, आप सभी को पता है कि जब भी संविधान में कोई नई चीज जोड़ी जाती है या संविधान से कोई चीज हटाई जाती है तो उसके लिए संविधान में क्या करते हैं हम, अमेंडमेंट करते हैं, संशोधन करते हैं। तो जब भी आप कॉन्स्टिट्यूशन में कुछ ऐड करेंगे या कुछ निकालेंगे तो उसके लिए संविधान में बदलाव करना होगा, मिटाना होगा। भाई यहाँ पे हम जोड़ रहे हैं या इसे हम हटा रहे हैं, तो इस प्रोसीजर को क्या बोलते हैं, संशोधन, शुद्ध करना, अमेंडमेंट करना।
और इसी तरह स्वर्ण सिंह कमेटी ने जो सिफारिश किया था, रिकमेंडेशन दिया था कि कॉन्स्टिट्यूशन में एक अलग चैप्टर में फंडामेंटल ड्यूटीज को जोड़ा जाए। तो अब भाई जोड़ना है, क्या किया जाएगा? अमेंडमेंट किया जाएगा। तो हमारी जो पार्लियामेंट थी उन्होंने अप्रॉक्स स्वर्ण सिंह कमेटी की रिपोर्ट को लगभग लगभग एक्सेप्ट कर लिया, थोड़े बहुत चेंजेस के साथ, थोड़ा बहुत मॉडिफिकेशन किया, मॉडिफाई किया और लगभग उसको एक्सेप्ट किया। और एक्सेप्ट करने के बाद संविधान में जोड़ा जाएगा, संविधान में जोड़ा जाएगा यानी अमेंडमेंट होगा। कौन सा अमेंडमेंट होगा? The Congress government at centre accepted these recommendation and enacted the 42nd Constitutional Amendment Act in 1976। इसी एक्ट को बोला जाता है, इसी अमेंडमेंट को मिनी कॉन्स्टिट्यूशन, क्योंकि एक्चुअली ये वो संविधान संशोधन है जो आपको बहुत जगह देखने को मिलेगा, या फिर मैं ये बोलूं कि ये एकमात्र ऐसा संविधान संशोधन है जिसने संविधान के कई भाग, कई अनुच्छेद में बदलाव किए। तो 42nd कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 1976 से कांग्रेस की गवर्नमेंट ने स्वर्ण सिंह समिति की रिपोर्ट को एक्सेप्ट किया, संविधान में जगह दी। बयालीसवां संशोधन क्यों कहा गया है? क्योंकि इसके पहले ऑलरेडी कॉन्स्टिट्यूशन में फोर्टी, सॉरी, 41 अमेंडमेंट यानी 41 संशोधन हो चुके थे, और जिस साल किया गया ये बयालीसवां था, और जिस साल किया गया वो साल कौन सा था? 1976, 1976। ओके, तो यहां पर क्या बोल रहा है? The Congress government at center accepted these recommendation and enacted the 42nd Constitutional Amendment Act 1976. तो हमारी कांग्रेस पार्टी ने इसको एक्सेप्ट किया संविधान में संशोधन के द्वारा। 1976 में ये संशोधन किया गया, इसका नाम था बयालीसवां संविधान संशोधन। अब संशोधन से क्या बदलाव किया गया ये हम देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट में। This amendment added a new part, namely part 4A to the constitution. This new part consists of only one article. Okay, तो ये एक ऐसा पार्ट है कॉन्स्टिट्यूशन का जिसमें केवल एक ही आर्टिकल हमें दिखाई दिया, दैट इज आर्टिकल 51A। अलग-अलग लिख गया, इनको पास-पास कर देते हैं, बिछड़े हुए से लग रहे हैं। तो आर्टिकल 51A एक ही आर्टिकल था इसमें, which for the first time specified a code of 10 fundamental duties of the citizens. तो सबसे पहले मैं बताऊं, संविधान में एक नए चैप्टर के रूप में जोड़ना था, तो कहां जोड़ा जाए? संविधान के 22 पार्ट्स हैं, किसके बगल में इसको चिपकाया जाए, ए बी सी करके। तो हमने देखा कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट 4, जिसको बोल रहे हैं आप डीपीएसपी, एक्चुअली कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट 4 हमारे देश, हमारे राज्य, जो भी हमारी राज्य के अंतर्गत निकाय आते हैं उनकी ड्यूटीज बताता है कि राज्य का कर्तव्य है देश के लोगों को ये ये चीजें पॉलिसीज के माध्यम से प्रोवाइड करेंगे। ओके।
जहां पर स्टेट की ड्यूटी लिखी गई थी उसके बगल में ही किसकी ड्यूटी लिख दी, हमारी ड्यूटी लिख दी इंडियन सिटीजन्स की। तो कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट फोर के पड़ोस में जोड़ दिया पार्ट फोर ए, यानी जहां माता पिता के कर्तव्य लिखे थे उसके बगल में ही बच्चों के कर्तव्य लिख दिए गए कि अब आपका ये कर्तव्य और आपका ये कर्तव्य। तो ध्यान रखना है कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट फोर जहां स्टेट की ड्यूटीज मेंशन थी जिसको आप डीपीएसपी बोलते हैं, उसके बगल में ही क्या जोड़ दिया, कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट फोर ए। और जो आपका पार्ट फोर था उसमें कितने आर्टिकल थे, आर्टिकल 36 से आर्टिकल 51। और पार्ट फिफ्थ हम पढ़ते थे, और पार्ट फिफ्थ कहाँ से स्टार्ट हो जाता है, आर्टिकल 52 से 151। तो ये जो बीच में एक आपने पार्ट बना दिया ए करके, इसके अंदर आर्टिकल कहाँ से लाए, ये 51 ये 52, बीच में कौन सा आएगा। तो हमने क्योंकि पार्ट फोर के बगल में जोड़ा फोर ए, तो इसीलिए लास्ट आर्टिकल था 51, और पार्ट फोर के अंदर हमने पार्ट फोर ए के अंदर में हमने एक आर्टिकल जोड़ दिया जिसका नाम था आर्टिकल नंबर 51 ए। ओके, ध्यान रखना है, कंफ्यूज नहीं होंगे। पार्ट फोर के बगल में फोर ए और आखिरी आर्टिकल था 51, तो यहां पर जो अनुच्छेद लाया गया 51 ए। ओके, तो फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 1976 से कॉन्स्टिट्यूशन में भाग चार क के अंदर अनुच्छेद इक्यावन क को जोड़ा गया। ओके, अब इक्यावन क में क्या लिखा था, पार्ट फोर ए तो लिखा है कि हमारे मूल कर्तव्य, इक्यावन क के अंदर में स्वर्ण सिंह कमेटी ने सिफारिश की थी एट फंडामेंटल ड्यूटीज की, हमारे देश के नागरिकों के ये आठ मौलिक कर्तव्य होने चाहिए। लेकिन इंपॉर्टेंट क्या है कि इन्होंने थोड़ा उसको मॉडिफाई किया और आठ की जगह हमारे टोटल टेन फंडामेंटल ड्यूटीज को ऐड किया कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल नंबर 51 ए में। तो आपको ध्यान रखना है संविधान के अनुच्छेद इक्यावन क में टोटल ग्यारह सॉरी टोटल दस मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया था इस संशोधन के द्वारा। तो यहाँ पर यही लिखा गया है, आपको ध्यान रखना है। सेम पॉइंट यहाँ हिंदी में दिया है कि इस अमेंडमेंट से जहां पर उन्होंने आठ कर्तव्यों को शामिल करने की बात की थी, हमने आठ की जगह इस अमेंडमेंट से दस कर्तव्यों को शामिल करा। कहाँ शामिल करा? संविधान के भाग चार क में अनुच्छेद इक्यावन क में। यहां पर लिखा है, though the Swaran Singh committee suggested the incorporation of eight fundamental duties in the constitution, the forty second constitutional amendment act 1976 included ten fundamental duties. तो हमने कितने जोड़े? हमने जोड़े दस मौलिक कर्तव्य। यहां तक डन, ओके, क्लियर है सभी को? आया कि गया भाई? सभी के समझ में आ गया है? बताइए भाई, आ रहा है कि जा रहा है? हिंदी इंग्लिश दोनों में देख रहे हैं। अब देखो कुछ और चीजें मैं आपको यहाँ पर बताऊंगी। यहाँ तक ओके है? किसी को कोई डाउट है तो बताइए भाई, अदरवाइज हम आगे बढ़ेंगे। और जिन बच्चों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, फटाफट आप लोग चैनल सब्सक्राइब कर देंगे, वीडियो को लाइक कर देंगे और जितना ज्यादा हो सके भाई उड़ा कर वीडियो को शेयर करिए। ओके, तो जितने भी स्टूडेंट्स यहाँ जुड़े हुए हैं, जिन भी बच्चों ने अभी तक हमारे और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है, वीडियो को लाइक नहीं करा है, फटाफट चैनल सब्सक्राइब कर लो भाई। लाइक ही नहीं, कई बच्चे ऐसे देख रहे होते हैं, मुस्कुरा रहे होते हैं, करेंगे नहीं भाई, बोल दो जितना बोलो सब्सक्राइब तो हम नहीं करेंगे, तो कर लिया करो, कुछ नहीं जाता है बटन दबाने का, सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना। ओके चलिए आ गया, मैक्सिमम बच्चे बोल रहे हैं आ रहा है। कुंज जी, राजा बाबू, अंकित जी, सुषमा जी, काजल जी, आकांक्षा जी, वेरी गुड भाई। अनुराग मीना जी, नो मैम समझ नहीं आया। बच्चा कहाँ समझ नहीं आया, एक बार मुझे बताइए ताकि मैं उसको वापस बता सकूं। मैंने आपको कुछ नहीं बताया, मैंने आपको बस ये बताया है कि संविधान में जरूरत महसूस हुई कि देश के नागरिकों के काम लिख दो, इनके काम लिख दो ताकि ये अपनी ड्यूटीज को निभाएंगे, गड़बड़ नहीं करेंगे। और इसी ड्यूटी को लिखने के लिए एक कमेटी बिठाई गई 1976 में, 75 में, स्वर्ण सिंह समिति, और इसने अपनी रिपोर्ट दी और इनके रिपोर्ट के आधार पे कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट किया गया, फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट 1976, और 4 के बगल में पार्ट 4A, आर्टिकल 51A, और आर्टिकल 51A के अंदर में 10 ड्यूटीज को लिख दिया गया। कैसे लिखा गया? Article 51A first, article 51A second, article 51A third, fourth और इसी तरह टेंथ। तो आपको ध्यान रखना है एक ही आर्टिकल के अंदर में आपकी 10 ड्यूटीज जो है वो लिखी गई है। बिल्कुल भाई, आ, सुख सिंह जी बोल रहे हैं पीडीएफ मिलेगी, बिल्कुल मिलेगी पीडीएफ, टेंशन मत लो, पीडीएफ मिलेगी आपको। और पीडीएफ के लिए आप लोग हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करना मत भूलिएगा, जिसका नाम है, हाँ लास्ट वाला पॉइंट, जिसका नाम है I S P C S by Adda247। मैं आपको ये बोल रही थी कि जो कमेटी बनाई गई थी ना, स्वर्ण सिंह कमेटी, उन्होंने अपनी रिपोर्ट में बोला था कि ये दस, सॉरी ये आठ काम लिख रहा हूं और ये आठ कर्तव्य लोगों के जोड़ दीजिए। इन्होंने आठ कर्तव्य की सिफारिश दी थी, लेकिन जो हमारी गवर्नमेंट थी उन्होंने आठ की जगह कितने, दस कर्तव्यों को शामिल किया, यही मैंने लिखा है। रिपोर्ट दी थी ना उन्होंने, तो सजेशन दिया, मैंने आपको काम दिया कि बताइए भाई मैं एक रिपोर्ट, एक कमीशन बना रही हूँ आप लोगों से मिलकर और आपको मैं काम दे रही हूँ कि आप बताइए मुझे किस तरह से क्लास चलानी चाहिए, किस किस तरह के टॉपिक्स को कवर कराना चाहिए, किन किन चीज़ों को ध्यान रखना चाहिए। और जो मेरी कमेटी बैठी थी आप लोगों की, आपने मुझे एक सजेशन दिया, आपने मुझे अपनी रिपोर्ट दी, तो मैं जरूरी थोड़ी सारी बातों को मानूं, मैं उसमें से कुछ कुछ चीज़ें अडॉप्ट करूंगी, कुछ मॉडिफिकेशन कर दूंगी कि ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए, ये एक्सेप्ट कर लेते। तो ऐसे ही स्वर्ण सिंह कमेटी ने जो सजेशन दिया था वो थे आपके एट फंडामेंटल ड्यूटीज के, लेकिन एक्चुअली हमारी गवर्नमेंट ने फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट से टेन फंडामेंटल ड्यूटीज को इंक्लूड किया। बहुत बढ़िया, अब आ गया आपके समझ में। तो चलो आगे बढ़ जाते हैं, क्या हो गया ये, ओके तो आगे बढ़ जाते हैं, मेरी आवाज क्लियर है ना। नेक्स्ट क्या हमें पढ़ना है, अब एक चीज मैं आपको और बता दूं, कभी एग्जाम में पूछ ले तो आपको पता होना चाहिए भाई, जब आप पढ़ के जा रहे हो तो थोड़ा भी क्यों छोड़ना है, सारा पढ़ कर जाएंगे, सारा रट कर जाएंगे। तो नेक्स्ट मैं आपको क्या बताने वाली थी, कि ये जो स्वर्ण सिंह समिति ने सिफारिश की थी, एक्चुअली उनकी सिफारिश को पूरी तरह से और वही पूरा कॉपी नहीं किया गया था, उसमें मॉडिफिकेशन किया गया था। तो यहाँ पर यही लिखा है, समिति की सिफारिश जिन्हें कांग्रेस पार्टी के द्वारा स्वीकार नहीं किया गया था। यानी स्वर्ण सिंह समिति ने कुछ सिफारिशें की थी जिनको कांग्रेस ने नहीं जोड़ा। वो सिफारिश हम थोड़ा सा यहाँ पर देख लेते हैं, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, कभी-कभी मेंस में भी क्वेश्चन में ये आपको आ जाता है, तो आप थोड़ा सा अच्छे से इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं। यहाँ पर लिखा है the recommendations of the committee which were not accepted by the Congress party included. तो कौन-कौन सी ऐसी रिकमेंडेशन थी जिसको कांग्रेस पार्टी ने एक्सेप्ट नहीं किया था? यहाँ पर दो ही ऐसी रिकमेंडेशंस होती है। पहला पॉइंट क्या बोल रहा है, संसद किसी आर्थिक दंड, इंपॉर्टेंट है ध्यान से सुनो, संसद किसी आर्थिक दंड या सजा का प्रावधान तब कर सकती है जब कोई किसी कर्तव्य का अनुपालन करने से इनकार कर दे। यानी स्वर्ण सिंह समिति बोल रही है कि बच्चा अपना काम नहीं करेगा तो जैसे एक बच्चे की कुटाई हो रही थी, ठोको पकड़ के, कूटो पकड़ के, कर्तव्य नहीं कर रहे हैं तो खाली कर्तव्य मत दो, कर्तव्य दे दोगे करेंगे नहीं करेंगे, इसलिए कर्तव्य के साथ साथ पनिशमेंट भी लिख दो कि अगर ये कर्तव्य आप नहीं करेंगे तो आपकी होगी कुटाई। तो यहाँ पर यही लिखा है कि हम पार्लिया मतलब स्वर्ण सिंह कमेटी ने ऐसा बोला था, लागू नहीं किया गया, ये कहीं है नहीं, बस मैं बता रही हूँ उन्होंने सजेशन दिया था। स्वर्ण सिंह कमेटी ने बोला था कि हमारी जो पार्लियामेंट है वो कानून बना के व्यवस्था करे कि अगर इन ड्यूटीज को फॉलो नहीं किया जाता है तो किस ड्यूटी को नहीं फॉलो करने के लिए या तो कोई आपको आर्थिक दंड दिया जाएगा, फाइन भरो, या कोई सजा का प्रावधान, कुछ महीने कुछ साल आपको जेल में बंद कर दिया जाएगा। ठीक है आलोक जी, बिल्कुल आपका नाम लेंगे, ऐसा क्यों सोचते हो, छोटे छोटे बच्चों जैसी बातें करते हो। कई बच्चे मैम आपने मेरा नाम नहीं लिया, ऐसा नहीं होता, बहुत जल्दी जल्दी कमेंट जाता है तो कभी कभी नाम रह जाता है। आप तो दिल में है आप सारे बच्चे, ठीक है, तो आपका नाम ले मत ले, मैं मानकर चल रही हूँ आप यहाँ आए हैं तो आप सभी हमारे लिए आए हैं, ठीक है, नाम वाम लेने का ज़्यादा कुछ इंपैक्ट रहता नहीं है। चलिए अब देखो ये बात समझ में आ गई। यहाँ पर इन्होंने बोला था कि जो हमारी पार्लियामेंट है वो प्रोविजन कर दे 51 ए में टोटल जो 10 राइट है, इन 10 राइट को अगर 10 ड्यूटीज को आप फॉलो नहीं कर रहे हो तो आपको पनिशमेंट दिया जाएगा, जिसको गवर्नमेंट ने माना नहीं। गवर्नमेंट ने बोला कि भाई ये बड़े नलायक है देश के लोग, अगर इनको बोल दिया कि इन ड्यूटीज को फॉलो नहीं करना और ये पनिशमेंट है तो रोज किसी ना किसी को पनिशमेंट मिलेगी, बड़ा दिक्कत हो जाएगा, जेल सारे भर जाएंगे। तो इसको एक्सेप्ट नहीं किया गया, इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। Parliament can provide for any fine और punishment when someone refuses to perform any duty, तो ऐसा बोला गया था लेकिन इसको नहीं लागू किया गया। दूसरी चीज जिसे हमने अडॉप्ट नहीं किया, तो क्या बोल रहे हैं यहां पर, कर अदायगी भी नागरिकों का मूल कर्तव्य होना चाहिए, ऐसा बोला। किसने बोला? हमारी स्वर्ण सिंह कमेटी ने कि जो टैक्स पे करते हैं, ये टैक्स पे करना लोगों का फंडामेंटल ड्यूटी बना दो। लेकिन गवर्नमेंट को लगा नहीं जी नहीं, इतना हम क्रूअल नहीं होते हैं, टैक्स पे करने को ड्यूटीज के अंदर में नहीं लाते हैं। Tax payment should also be a fundamental duty of the citizen. तो ये दो ऐसे प्रोविजन थे, एक, एक टैक्स पेमेंट और दूसरा कोई फाइन या पनिशमेंट देना अगर आप फंडामेंटल ड्यूटी को परफॉर्म नहीं करते हैं। ये दो ऐसी स्वर्ण सिंह कमेटी की रिकमेंडेशन थी जिसको एक्सेप्ट नहीं किया गया। इनफैक्ट एक और थी, लेकिन हमारे एग्जाम के लिए यही दो इंपॉर्टेंट है, आपको ये ध्यान रखना है। ओके, चलो जी, अब आ जाते हैं हमारी ड्यूटीज को। तो भाई अभी तक तो हम भूमिका बांध रहे थे, एक्चुअली हम अब आए हैं हमारी ड्यूटीज पर। तो अब मैं आपको ड्यूटी कवर कराने वाली हूँ। टोटल दस फंडामेंटल ड्यूटी थी, बाद में एक और जोड़ दी गई, लेकिन थोड़ा सा पेशेंस के साथ पढ़िएगा। अभी हम दस ही पढ़ेंगे, जब ग्यारहवीं जोड़ी गई है वो भी मैं आपको बताऊंगी कैसे जोड़ा गया, क्या उस समय सर्कमस्टांसेस है, क्या क्या सिचुएशंस थी, उन सब के बारे में हम डिटेल से डिस्कशन करेंगे। और ये ड्यूटी जो मैं आपको पढ़ा रही हूँ एज अ स्टूडेंट नहीं, एज अ सिटीजन पढ़िएगा। इनफैक्ट जो आपके फैमिली मेंबर्स हैं उन्हें भी पढ़ाइए, ताकि भाई अपनी ड्यूटीज समझो। एज अ सिटीजन आपको ये ड्यूटीज परफॉर्म करनी चाहिए, पढ़ाई के लिए नहीं, ये आपके देश के नागरिक होने के नाते आपका कर्तव्य बनता है। तो टोटल टेन फंडामेंटल ड्यूटीज मेंशन की गई, जो अभी मैं आपको यहाँ पर कवर कराने वाली हूँ। कुमार रॉकी राज <laughs> जी, मेरा नाम भी लीजिए वरना मैं भी सारे रो नालायक हूँ। चलो क्लियर है, यहां तक सभी के समझ में आ गया है? किसी को कोई डाउट नहीं? डाउट है तो बताइए, आगे बढ़ते हैं। चलिए, और जिन बच्चों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है, फटाफट चैनल सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, जितना ज्यादा हो सके वीडियो को शेयर करिए। और हम आगे बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट हमें इन फंडामेंटल ड्यूटीज को पढ़ना है। तो यहां पर क्या बोल रहा है, कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट फोर के फोर ए के आर्टिकल 51 ए के अनुसार भारत के प्रत्येक नागरिक का कर्तव्य होगा। इंपॉर्टेंट है, कभी भी एग्जाम में पूछेगा कि ये जो ड्यूटीज है ये किसके लिए है, तो आपको ध्यान रखना है केवल और केवल इंडियन सिटीजन्स के लिए, भारत के नागरिकों के लिए ये कर्तव्य दिया गया है, तो आपको ध्यान रखना है। चलो जी आगे बढ़ जाते हैं। अब इन सारे के सारे कर्तव्यों के बारे में मैं आपको थोड़ा थोड़ा बताते हुए चलती हूँ। नेक्स्ट, पहला हमारा कर्तव्य, ये फर्स्ट है, वन टू थ्री लिखा नहीं है लेकिन पहला कर्तव्य है, और मैं पेयर बना बना के आपको याद कराऊंगी, दो दो के जोड़े बनाएंगे और देखना अभी के अभी आप रट कर खत्म हो जाएगा काम। सबसे पहले संविधान का पालन करें, उसके आदर्श संस्था, राष्ट्रध्वज और राष्ट्रगान का आदर करें। तो पहला कर्तव्य बोल रहा है, क्योंकि आप देश के नागरिक हैं, आपकी ड्यूटी है कि जो हमारा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है आप इसको फॉलो करें। फॉलो करने का मतलब है कि तोड़ो मत, कॉन्स्टिट्यूशन में लिखे हुए जो कानून है कोशिश करें इसे ना तोड़ें, संविधान का पालन करें और जो भी संविधान के आदर्श हैं या संवैधानिक संस्थाएं हैं, संविधान ने बहुत सारी संस्थाओं का निर्माण करा है, यूपी यूपीएससी हो गया, फाइनेंस कमीशन हो गया, इलेक्शन कमीशन हो गया, एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेचर, जुडिशरी, तो ये सब संस्थाएं हमारे देश में जो काम कर रही है संवैधानिक संस्थाएं हैं। तो यहाँ पर यही बोल रहा है कि संविधान को पालन करें और प्लस इसके द्वारा जिन भी संस्थाओं का निर्माण किया गया है उनका आप क्या करें, आदर करें और साथ ही साथ थोड़े से अपने नैतिक कर्तव्य करें। नैतिक मतलब कि आप राष्ट्रीय ध्वज जो आपका नेशनल फ्लैग है, दूसरा राष्ट्रीय गान जो आपका नेशनल एंथम है, इन दोनों का सम्मान करें। ओके, राष्ट्रीय ध्वज राष्ट्रीय गान का सम्मान करने का मतलब है कि भाई कई बार ऐसा आपने कई देशों में देखा होगा कि अपने नेशनल फ्लैग का निक्कर बनाकर पहन रहे, उनके मैट पर उनके नेशनल फ्लैग का सिंबल बना हुआ है। इंडिया में भी कुछ इस तरह की ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स है जिन्होंने ऑनलाइन कंपनीज थी जिन्होंने इन चीज़ों को इंट्रोड्यूस किया था। आ, हमारा नेशनल फ्लैग तिरंगा के उसमें आ, क्या बोलते हैं, कलरफुल कलर में, जिसको हमने पूरी तरह से बैन कर दिया क्योंकि ये इसके ही नहीं बल्कि जो हमारी ध्वज संहिता है उसके भी अगेंस्ट है। तो यहाँ पर बोला गया आपको राष्ट्रीय ध्वज का सम्मान करना है, राष्ट्रीय गान का सम्मान करना है। कभी कान में जनगण मन की आवाज आए तो जहां खड़े वहीं से थोड़ी सी उस जनगण मन को इज्जत देना और खड़े हो जाना चुपचाप से, शांति से, समझदारी दिखाते हुए, जगह देखते हुए। ऐसा नहीं पटरी क्रॉस कर रहे हैं और जनगण मन बजा और वहीं खड़े रह गए, आई ट्रेन निकल गए, तो ऐसा नहीं, सिचुएशन देखते हुए आपको इन चीजों को फॉलो करना है, इनका सम्मान करना है। यही पॉइंट यहाँ लिखा है, follow the constitution and respect its ideals, institutions and national flag and national anthem. Okay, first आपको याद हो गया। सेकंड पर चलते हैं। सेकंड ड्यूटी क्या बोल रहा है, स्वतंत्रता के लिए हमारे राष्ट्रीय आंदोलन को प्रेरित करने वाले उच्च आदर्शों को हृदय में संजोए और उनका पालन करें। अब बोल रहा है कि भाई थोड़ा सा अपना हृदय स्वतंत्रता आंदोलन के समय वाले सिचुएशन पर ले जाइए। आपको पता है कि भाई आजादी के समय जो हमारे देश के जो भी आपके लीडर्स थे उन लोगों के किस तरह के आदर्श थे, है ना। कोई पद का लालच नहीं, नेता ने बोल दिया, मतलब आज आपका लीडर कुछ बोलता है तो आप लोग पहले पूछते हो क्यों भाई। अगर आज के किसी लीडर की बात करें तो आप लोग पूछते हो हम ऐसा क्यों करें, हमारा क्या बेनिफिट है। लेकिन उस समय हमें जो लीडर्स दिखाई दिए उनका किस तरह का रोल था। लीडर ने बोल दिया, गांधी जी ने बोल दिया पिटो, लोग पिट रहे हैं चुपचाप से, पिट पिट के खत्म हो गए। उस टाइप का उनका मोटिवेशन होता था, उस टाइप का उनका देश का देश के लिए डेडिकेशन होता था। तो यहाँ पर यही बोल रहा है कि स्वतंत्रता के समय राष्ट्रीय आंदोलन को प्रेरित करने वाले जो उच्च आदर्श थे लोगों के, ना कोई पद का लालच, ना कोई धन का लालच, लोग पद त्याग कर रहे थे, धन त्याग कर रहे थे, परिवार का लालच नहीं, खुद का लालच नहीं, अपने शरीर का लालच नहीं, मृत्यु तक को अपना ले रहे थे। उस तरह के आदर्श को आप लोग अपने हृदय में संजोए और संजो के मत रखो, उसका पालन भी करो। अब आप बोलोगे अब हम कौन सा मूवमेंट लड़ने जाएं, अब कौन सा आंदोलन चल रहा है जो हम उस समय के आदर्शों को संजोए। आंदोलन नहीं चल रहा है, लेकिन आप देश के नागरिक हैं, आप छोटे छोटे कदम पे इस तरह की चीजों को कर सकते हैं। जैसे कि अगर आप उस समय के आदर्शों का पालन करें तो आप भ्रष्टाचार मत करें, छोटा भ्रष्टाचार भी मत करें, कहीं जाने के लिए दो नंबर से पैसा देकर जुगाड़ मत करो, है ना, कहीं पर चोरी मत करो, टैक्स की चोरी मत करो, कचरा मत फेंको। यही सब क्या है आपके देश के लिए। अभी जो स्वतंत्रता आंदोलन तो अब खत्म हो गया है, लेकिन देश के लिए ये सब काम आप कर सकते हैं इसको फॉलो करते हुए। तो यहाँ पर सेकंड पॉइंट क्या लिखा है, to cherish and follow the high ideals that inspired our national movement for freedom. तो दो आपने पढ़े, कैसे याद करोगे, जोड़ा बनाते हैं, कैसा इसका जोड़ा बनता है। देखो मैं ये आपको अपना पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर कर रही हूँ। जब मैं स्टूडेंट थी मेरे मेरे को ये याद ही नहीं होता था, मेरे को क्या है ये याद ही नहीं हो रहा है, बार बार भूल जाते थे। तो मैंने ऐसे जुगाड़ बिठाया कि संविधान और स्वतंत्रता स से है, तो पहले वाले में बात किया गया संविधान स्वतंत्रता, एक जोड़ा बन गया। संविधान मतलब संविधान का पालन उसके बात कर रहा है, उसकी जो भी संस्थाएं हैं, और स्वतंत्रता मतलब स्वतंत्रता के समय आदर्श की बात कर रहा है। तो इस तरह से आप याद कर सकते हैं। पहला पेयर बना लेंगे संविधान और स्वतंत्रता। ओके, सेम पॉइंट यहां पर इंग्लिश में दिए गए, आप लोग स्क्रीनशॉट ले लेंगे। ओके आयुषी जी कोई बात नहीं, देखो बच्चों आना जाना लगा रहता है, तो जब भी आपके घर में कुछ ऐसा इंसिडेंट होता है तो आप लोग थोड़ा सा अपने आप को स्ट्रॉन्ग करिए। और कई सारे हमारे घर में और फैमिली मेंबर रहते हैं जिनको हमें सपोर्ट करना चाहिए, तो आप स्ट्रांग बनिए मेंटली भी, ताकि और लोगों को आप सपोर्ट कर सके, ठीक है। और आना जाना जिंदगी का एक रूल है, तो इसमें हमें इतना ज़्यादा मतलब चीज़ों को एक्सेप्ट करना चाहिए। नो डाउट फील होगा, लेकिन बहुत ज़्यादा उसमें आपको अपने आप को हर्ट नहीं करना चाहिए, ठीक है। मेंटली स्ट्रांग रहो। बहुत सारी लाइफ में सिचुएशन आती है, बहुत चीज़ें हम फेस करते हैं। अभी आप बहुत छोटे होंगे, बहुत कुछ आगे आपको देखने को मिलेगा, है ना। छोटी प्रॉब्लम, बड़ी प्रॉब्लम, बहुत बड़ी प्रॉब्लम। बस आपको ध्यान रखना है कि आप अपने आप को फिट रखिए, अपने आप को मेंटली स्ट्रांग करिए। गंदी से गंदी सिचुएशन आएगी और वो निकल जाएगी, आपको पता भी नहीं लगेगा। और फिर आपको कुछ समय बाद जाकर लगेगा अरे वो तो हमने पार कर लिया। लेकिन जो लोग उस समय वीक हो जाते हैं, टूट जाते हैं, हार मान जाते हैं, वो लोग खत्म हो जाते हैं। तो कभी भी आपको स्ट्रांग बनना है, कोई भी सिचुएशन हो, ठीक है। चलिए आगे बढ़ जाएंगे। मैम कल आपने क्लास नहीं ली, कल हम आए थे आपकी क्लास में। श्रवण जी कल क्लास हुई थी, कौन सी क्लास में आप आए थे? तो क्लास मेरी डेली हो रही है, कल शाम को सात बजे हमने हिस्ट्री पढ़ाया था, तो क्लास हुई थी, टेंशन मत लीजिए। अभिषेक कुमार जी गुड इवनिंग। जितने स्टूडेंट्स यहाँ पर जुड़े हुए हैं, लगभग 91 प्लस बच्चे लाइव आ चुके हैं, तो जिन भी बच्चों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, फटाफट आप लोग चैनल सब्सक्राइब कर देंगे, वीडियो को लाइक कर देंगे और ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर करें। टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करना मत भूलिएगा, जिसका नाम है I S P C S by Adda247। Okay चलो जी, दो आपने आपके ड्यूटीज पढ़ लिए, दो ड्यूटी याद हो गई, संविधान और स्वतंत्रता। ओके चलो अब बाकी दो ड्यूटीज और पढ़ते, पेयर बना के पढ़ेंगे। अगला बोल रहा है भारत की संप्रभुता, एकता, अखंडता की रक्षा करें और उसे अक्षुण्ण बनाकर रखें। Protect and kept the sovereignty, Unity, integrity of India intact, यानी यहां पर बात कर रहा है कि हमारा जो देश के, हमारे जो देश के नागरिक हैं उनकी ड्यूटी है कि आप देश की एकता, अखंडता, संप्रभुता को, संप्रभुता की रक्षा करें, उसे बनाए रखें। यानी कभी आपको लग रहा है कि कोई भी ऐसी एक्टिविटी हो रही है जिसकी वजह से आपका देश टूट रहा है, देश की अखंडता जो है वो खत्म हो रही है, देश की एकता खत्म हो रही है, तो आप उसको प्रमोट मत करिए। कई बार आपने ऐसा देखा है कि धर्म के आधार पे लड़ाई चालू हो जाती है और लोग स्पीच देने लगते हैं, बयान देने लगते हैं। कई बार सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे कुछ ऐसी पिक्चर शेयर कर दी जाती है जो धर्म से जुड़ी होती है, और वो फेसबुक पे देखा है मैंने, लोग सैकड़ों में, थाउजेंड्स में कमेंट कर रहे हैं, एक दूसरे के विरोधी हो जा रहे हैं। तो ये आपकी ड्यूटी बनती है कि अगर किसी बेवकूफ़ ने इस तरह की चीजें की हैं तो आप उसको स्टॉप करें, ये आपकी ड्यूटी है, क्योंकि इससे आपकी देश की एकता, अखंडता मेंटेन रहेगी। तो आप ध्यान रखना है। और नेक्स्ट पॉइंट क्या बोल रहा है, देश की रक्षा भी करें। केवल देश को जोड़ना ही नहीं है, बल्कि जरूरत पड़ने पे आप देश की रक्षा करें और आवाहन किए जाने पे राष्ट्र की सेवा करें। यानी कि अगर आपके देश को आपकी जरूरत है तो आप केवल उसकी एकता अखंडता को ही मत बनाओ कि भाई हमें देश को टूटने से बचाना है, ये तो कर ही रहे हो। अगर जरूरत पे देश की रक्षा भी करो। अगर लग रहा है कि कोई ऐसी एक्टिविटी हो रही है जिससे हमारे देश की रक्षा खतरे में है, तो उस समय खुद की भी परवाह मत करो, फैमिली की भी परवाह मत करो। देश एक बहुत बड़ी चीज है, आपका मातृभूमि है, तो इसकी रक्षा के लिए काम करो। और आवाहन किए जाने पे कल को भाई हमारे देश में जरूरत पड़े, जैसे अभी आपका पेंडेमिक आया था, कभी किसी देश के साथ वॉर हो, कोई भी ऐसी सिचुएशन हो और देश अपने नागरिकों का आह्वान कर रहा है कि मुझे आपकी मदद चाहिए, देश मतलब सरकार बोल रही है कि मुझे हमारे देश के नागरिकों की मदद चाहिए, चाहे सेना में जाने के लिए कि भाई जाओ लड़ाई लड़ो, सेना में कम, सेना की कमी हो रही है या किसी भी चीज में, तो आप तुरंत जाइए, जाकर राष्ट्र की सेवा करिए। ऐसे नहीं वॉर चल रहा है तो फटाफट वीजा लगवाए, दूसरे देश जा रहे हैं, युगांडा, केन्या, तंजानिया कि चलो भागते हैं, जब वॉर खत्म होगा तब आएंगे। नहीं, आपकी ड्यूटी बनती है कि आप जरूरत पड़ने पे देश के द्वारा आवाहन किया जा, किए जाने पे आप उसको अपनी आ, सेवा दें। यहां पर लिखा है protect the country and serve the nation when called upon. तो ये दोनों कैसे याद करने हैं, इसका भी हम जोड़ा बना देते हैं। 95 बच्चे लाइव चले गए थे, एक बार जोर से सेशन को शेयर कर दो, अभी 100 लाइव हो जाएंगे। तो जितने बच्चे यहां पर जुड़े हुए एक बार धुआंधार तरीके से सेशन को शेयर करें ताकि 100 लाइव आ जाए। चलिए, तो मैं आपको क्या बता रही थी, पेयर बना के याद करेंगे। कैसे पेयर बनेगा, तो यहां पर दो का जोड़ा बन रहा है। पहला है जिसे आप क्या बोलते हैं, ओके, पहला जो है जिसे आप बोलते हैं देश की एकता की बात कर रहा है, और दूसरा देश की रक्षा। तो ऐसे याद करो, देश को एक रखना है और साथ में इस देश की रक्षा भी करनी है। तो एकता, अखंडता और रक्षा, ये पेयर बन गया आपका दूसरा वाला। चलो जी आगे बढ़ जाते हैं, बाकी दो हमारे फिर से ड्यूटीज पढ़ेंगे। टोटल हमारे पास 11 हैं, अभी हमने 4 ही पढ़े हैं, याद आपको ऑलरेडी हो चुका होगा, ठीक है, क्लियर हो गया।
Ma'am please BA second year का पॉलिटी भी पढ़ा दीजिए ना। ओके चलिए, जो सिलेबस होगा इसमें कवर होगा वही करा पाएंगे, अभी ऐसा तो कुछ है नहीं, देखेंगे आगे। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट क्या बोल रहा है, अगली ड्यूटी क्या है, भारत के सभी लोगों में समरसता और समान भ्रातृत्व की भावना का निर्माण करें और धर्म, भाषा, प्रदेश, वर्ग, धर्म मतलब किस धर्म के हैं, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई। दूसरा बोल रहा है भाषा, कौन सी भाषा बोल रहे हैं, प्रदेश किस क्षेत्र के, किस प्रदेश के हैं, वर्ग अमीर है गरीब है। तो बोल रहा है कि आपकी ये ड्यूटी है कि भारत के सभी लोगों में समरसता, समान भ्रातत्व, यानी कि एक रस, समरसता, मतलब सब लोग एक ही रस में रंगे हुए हैं, भाईचारा स्टैब्लिश करें, है ना, कोई भी लड़ाई झगड़ा ना करें, आप लोग भाईचारे के साथ मिलजुल करें। फॉर एग्जाम्पल भाई आपको दहेज में नई गाड़ी मिले, मैं यहाँ पे डाउरी को प्रमोट नहीं कर रही हूँ, मैं जस्ट एग्जाम्पल दे रही हूँ, और आप अपनी गाड़ी में अपनी बीवी को बिठाकर जा रहे हैं लॉन्ग ड्राइव पे, बगल से आपके एक स्कूटी वाला गुजर रहा है और बेचारा गलती से या जान के या जो भी उसकी मिस्टेक थी, आपके गाड़ी में थोड़ा सा उसने स्क्रैच लगा दिया, आप निकले बाहर, दे झापड़ दे झापड़ दे झापड़, तो एक्चुअली उससे आपका स्क्रैच नहीं गया गाड़ी का, लेकिन आपने क्या करा, अपनी इस ड्यूटी को नहीं निभाया। तो आप उसके लिए या तो लीगल एक्शन लीजिए उन पर, या उनकी सॉरी को एक्सेप्ट करिए और उन्हें वार्न करके छोड़ दीजिए, लेकिन जो आपने ये हिंसा किया है वो नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर क्या बोल रहा है कि हमारे देश के लोगों का कर्तव्य है, नागरिकों का, कि आप देश में समरसता, समान भाईचारा स्टैब्लिश करें, है ना। समान भाईचारा मतलब थोड़ा मिलजुल के रहो, है ना। आजकल क्या होता है कि लोग अपने दुख से दुखी नहीं, आजकल लोग दूसरे के सुख से दुखी हैं, यानी ये वाली ड्यूटी तो बिल्कुल लोगों ने छोड़ दी है कि भाई हमारे घर क्या हो रहा है उससे फर्क नहीं पड़ता है, दूसरे वाला जॉब कैसे लग गया, दूसरे के घर सुंदर बहू कैसे आ गई, दूसरे के घर घर कैसे बन गया, इन चीज़ों में ज़्यादा आप लोग टाइम वेस्ट करते हैं। तो यहाँ पर यही बोल रहे हैं, छोड़ो इसे, अपनी ड्यूटी को परफॉर्म करो और जो भी भेदभाव कर रहे हैं आप, भाषा, धर्म, प्रदेश, वर्ग, इन सभी भेदभाव से परे आप क्या करें, देश की, देश में समरसता स्थापित करें, देश में भाईचारा स्थापित करें। इतना ही नहीं, इसका ये जो सेकंड प्रोविजन है, जनरली हम इसको छोड़ देते हैं क्योंकि ये बाद में दिख रहा है हमें, इसको ध्यान रखना है, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट यहाँ से पूछ लेता है और हमें दिखता ही नहीं कहाँ लिखा था ये। और बोल रहा है कि ऐसी प्रथाओं का त्याग करें जो स्त्रियों के सम्मान के विरुद्ध हो, यानी वुमेन्स के जो उसकी डिग्निटी है, उसका जो सम्मान है, उसका जो सेल्फ रिस्पेक्ट है, उसके अगेंस्ट जो भी प्रथाएं हैं उनका आप त्याग करें। अगर आपको ऐसी कोई प्रथा लग रही है जिससे वुमेन के, महिला के सम्मान पर आंच आ रहा है, तो आप ये मत देखिए कौन से ग्रंथ में लिखा था, किसने इसको बनाया या हमारे कल्चर में जुड़ा हुआ था, कोई फर्क नहीं पड़ता है। कोई भी ऐसा रिचुअल, कोई भी ऐसी प्रथा जो महिलाओं के सम्मान के खिलाफ है, आपका कर्तव्य बनता है आप खुद आगे बढ़कर उसको रोके। यहां पर यही लिखा है, to create a spirit of harmony And equal fraternity among all the people of India, which is beyond all discrimination based on religion, language and region or class. ठीक है, abandoning such practices which are against the honor of women. तो ऐसा कोई भी प्रैक्टिस जो कि महिलाओं के सम्मान के खिलाफ है उसको आप छोड़िए। ठीक है, क्लियर हो गया। Thank you Dilwan ji. Okay, Jordan ji बोल रहे हैं बाय बाय। बाय बाय क्यों भाई? बाय बाय नहीं होगा अभी, अभी पढ़ रहे हैं और बिल्कुल फोकस्ड होकर पढ़िए। और जिन बच्चों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है फटाफट चैनल सब्सक्राइब कर देंगे, वीडियो को लाइक कर देंगे, वीडियो को शेयर कर देंगे। और हाँ, टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करना मत भूलिएगा जिसका नाम है I S P C S by Adda247। चलो जी, दूसरा हम पढ़ते हैं। अगला ड्यूटी क्या है? अगली ड्यूटी बोल रहा है हमारी सामाजिक संस्कृति की गौरवशाली परंपरा का महत्व समझे और उसका परिरक्षण करें। तो ये लिख क्या रहा है? बोल रहे हैं कि भाई जो हमारी जो सामाजिक संस्कृति है, जो हमारा कल्चर है, उसके गौरवशाली परंपरा का महत्व समझो। वेस्टर्नाइजेशन को अगर आप अडॉप्ट कर रहे हो तो अपने कल्चर को मत छोड़ो, है ना। आप अपनी भाषा, अपनी लिपि, अपना खान पान, ये सब साथ रखकर चलो। अपनी संस्कृति की गौरवशाली परंपरा का महत्व समझे। आज जो मेडिसिन ढूंढी जा रही है उसे हमारे तभी के पुराने समय के जो वैद्य लोग थे वो बनाकर चले गए जड़ी बू-, जड़ी बूटियों से, है ना। आज आप बात करते हैं हेलीकॉप्टर की, और हमारे देखो जो भी आप, अ, पुराने, अ, एपिक्स देखते हैं उसमें दिखाया गया है, उनमें लिखा गया है कि भगवान जी लोग उड़न खटोले से घूमते थे, यानी वो लोग की, वो लोग की इस तरह की टेक्नोलॉजी थी, इतने वो लोग आगे थे, है ना। आज बात किया जाता है ट्रांसप्लांट की, और हमारे शंकर जी ने गणेश जी का ट्रांसप्लांट कर दिया था। आपको समझ में आ रहा है जो मैं बोल रही हूँ? तो आपका जो संस्कृति है, आपका जो कल्चर है, उसके गौरवशाली परंपरा का महत्व समझो और उसका परिरक्षण करें, उसको भूले मत, ओके। वरना इधर के भी नहीं उधर के भी नहीं, दूसरा तो आपका कल्चर है ही नहीं, जो अपना ये और छोड़ दो तो ना उधर के रहोगे ना इधर के रहोगे। तो ये चीजें आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और टीम, टीम, टीम आपका नाम क्या है? टीम ही बोलती हूँ मैं। मैम आज पहली बार पॉलिटी समझ में आ रही है भाई, बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का। और अगर आपको सेशन अच्छा लग रहा है तो बस थोड़ा सा सपोर्ट करिए मुझे, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, वीडियो को शेयर करिए, और सारी पॉलिटी की जो प्लेलिस्ट बनी हुई है उसे जाके सारी वीडियोस को आप लोग देख लीजिए ताकि आपको सब कुछ क्लियर हो जाए। तो यहाँ पर सेम पॉइंट लिखा है, understand the importance of the glorious tradition of our composite culture and preserve it. अब इसको कैसे याद करना है? पहले बात कर रहा है भाईचारा और दूसरा बात कर रहा है हमारा कल्चर यानी हमारी संस्कृति का महत्व समझे। तो ये दो का पेयर कैसे बनेगा? भाईचारा संस्कृति, ओके। तो भाईचारा संस्कृति से ये आप पेयर बना लेंगे। अगले आपके ड्यूटीज की तरफ चलते हैं, बहुत इंटरेस्टिंग है, बस थोड़ा सा पेशेंस रखिए, भागे मत, पूरे बच्चे इधर ध्यान दीजिए, कोई बात नहीं, नेटवर्क जा रहा है तो बाद में भी आप देख सकते हैं, अगर कोई इशू हुआ करे टेंशन मत लो, पैनिक मत हो। चलो आगे बढ़ जाते हैं। अगले दो ड्यूटी क्या है? प्राकृतिक पर्यावरण की रक्षा, प्राकृतिक पर्यावरण की, जिसके अंतर्गत आपका वन आ रहा है, जो जंगल होते हैं, झील, नदी, वन्य जीव भी इसमें इंक्लूड है। तो प्राकृतिक पर्यावरण में हमारे आसपास जो भी जंगल दिखाई दे रहे हैं, जो भी जीव जंतु दिखाई दे रहे हैं, झील दिखाई दे रहा है, नदी दिखा रहा है, आपका कर्तव्य है कि आप इन सब की क्या करें, रक्षा करें और रक्षा करने के साथ साथ उसका संवर्धन करें, ठीक है। और जो भी हमारे आसपास प्राणी पाए जा रहे हैं उनके प्रति दया का भाव भी रखें, है ना। तो ये बोल रहा है कि आपकी ये ड्यूटी है। कई सारे लोगों को मैंने ऐसे देखा है, सहेली का फोन आया है, फोन पे बात कर रहे हैं, बगल में एक सुंदर सा पेड़ हरा भरा खड़ा, खड़ा था और इन्होंने तीन घंटे कॉल किया है, बात किया है, पत्ते नोचते रहे, गिराते रहे, गिराते रहे और तीन घंटे बाद देख रहे पेड़ पूरा साफ, डंडियां ही बची है। तो आपको इस तरह की एक्टिविटी नहीं करना है। कई कई तो मैंने इतने दीवाने देखे हैं कि फोन पे बात करते करते कुत्ते को दे बात कर रहे हैं, हंस के एक लात मार दी। तो ऐसा आपको काम नहीं करना है। यहाँ पर बोल रहा है कि जो भी आसपास के पास आपका पर्यावरण दिखाई दे रहा है, चाहे वन है, झील है, नदी है, वन्य जीव है, आप उसका संवर्धन करें, आप उसका संरक्षण करें और उसमें कोई गंदगी मत फैलाएं, क्योंकि आपको लग रहा है कि सिर्फ मैंने, सिर्फ मैंने, सिर्फ मैंने करके बहुत ज़्यादा गंदगी फैल जाती है। और आप इन ड्यूटीज़ को फॉलो करेंगे तो हमारा देश, हमारा प्राकृतिक पर्यावरण हरा भरा रहेगा। और नेक्स्ट क्या बोल रहा है, दया भाव भी अपने अंदर बनाए रखें। Protect and promote the natural environment including forest, lake, rivers, wildlife and have compensation, sorry, compassion for living beings. तो ये आपको ध्यान रखना है, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। चलिए जी अगली ड्यूटीज की तरफ आते हैं। अगला ड्यूटी क्या बोल रहा है, वैज्ञानिक दृष्टिकोण, मानववाद, ज्ञानार्जन और सुधार की भावना का विकास करें। यानी केवल जियो मत, अपने जीवन में वैज्ञानिक दृष्टिकोण का विकास करें, है ना। अभी क्या हो चुका है, बस ये कि पैदा हो गए हैं तो दसवीं करनी है, टॉप करना है, बारहवीं करनी है, टॉप करना है, उसके बाद से कोई एक नौकरी का जुगाड़ करना है, या तो सरकारी या तो प्राइवेट में अच्छे पैकेज वाला, मतलब सब कुछ ऑलरेडी डिसाइडेड है। जो एक साइंटिफिक टेम्परामेंट है वो लोगों के अंदर खत्म हो चुका है। और एक्चुअली ये ड्यूटी यही बात करती है कि हमारे देश के लोगों का कर्तव्य है कि अपने थोड़े से वैज्ञानिक दृष्टिकोण का विकास करें। विज्ञान है तो आप है, है ना। जापान देश के बारे में सुना होगा, छोटा सा देश है, बहुत ज्यादा नेचुरल डिजास्टर से प्रभावित है, भूकंप यानी अर्थक्वेक, वोल्केनिक एक्टिविटीज आए दिन देखता रहता है, सुनामी भी कभी-कभी झेलता रहता है, लेकिन उसके बावजूद डेवलप कंट्री में काउंट होता है। किस वजह से? इस टेक्नोलॉजी की वजह से। तो यहां पर यही बोल रहा है कि हमारे देश के लोगों का कर्तव्य है कि वैज्ञानिक दृष्टिकोण, ज्ञानार्जन, इन सारी चीजों पर आप लोग ध्यान दें, इसके डेवलपमेंट पे काम करें। Develop scientific outlook, humanism and spirit of knowledge acquisition and improvement. तो ये आप कैसे याद करेंगे, जोड़ा क्या बन रहा है, नेचर और साइंस, यानी प्राकृतिक और वैज्ञानिक। बिल्कुल सिंपल है, प्रकृति विज्ञान, प्राकृतिक वैज्ञानिक, ऐसे करके याद कर लेंगे। अगला हमारा दो इंपॉर्टेंट फंडामेंटल राइट है, इनफैक्ट मैं बोलूंगी कि ये आपका नवा और दसवां है, इसके साथ दस फंडामेंटल राइट हो जाएंगे, ग्यारहवां तो लड्डू जैसा है, ऐसे ही आपको याद हो जाएगा। तो नाइन्थ और टेंथ क्या बोल रहा है? नाइन्थ फंडामेंटल ड्यूटी बोल रहा है सार्वजनिक संपत्ति को सुरक्षित रखें और हिंसा से दूर रहे। ये जो बाद वाला दे रखा है ना, इस पर बहुत ध्यान देना है, क्योंकि डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लेगा हिंसा से दूर रहने की बात किस ड्यूटी में की गई। आप तो आगे का पढ़ के गए थे, देखा ही नहीं था। तो जैसे वो महिला वाली बात की गई थी, वैसे ये हिंसा वाला भी सेपरेटली लिखा है, तो उसको थोड़ा सा अलर्ट होकर आप लोग ध्यान देंगे, ठीक है। क्या बोल रहा है यहाँ पे? आ, सार्वजनिक संपत्ति को सुरक्षित रखें, आपकी ड्यूटी है सार्वजनिक संपत्ति को सुरक्षित रखें। सार्वजनिक संपत्ति जो भी आप अपने आसपास देखते हैं जब आप बाहर निकलते हैं, फॉर एग्जाम्पल मैंने कई बार लोगों को देखा है कि भाई बस में बैठे हैं और नई सी बस है, उसकी सीट भी नहीं है और पाँच घंटे का रास्ता है और उस रास्ते को ट्रैवल करते हुए पता नहीं क्या है उन्हें कि उंगली से उसकी जो सीट है उसको उखाड़ने की कोशिश कर रहे हैं, उसके कवर में एक छोटा सा छेद किया, फिर और खोदा और खोदा और खोदा और पाँच घंटे में एक बड़ा सा गड्ढा करके फिर वहाँ से जा रहे हैं। तो इस तरह की चीज़ें आप कभी घर में करते हुए देखते हैं कि अपने घर के सोफे पे बैठकर टीवी देख रहे हैं और पाँच घंटे बाद उठे तो छेद हो गया सोफे में, नहीं आप कवर लगाओगे तो क्यों? क्योंकि वो पब्लिक प्रॉपर्टी नहीं है, वो आपकी पर्सनल प्रॉपर्टी है। तो यहाँ पर यही बोल रहा है कि आपका दायित्व है कि आप लोग सार्वजनिक संपत्ति की रक्षा करें, है ना। कई बार आप देखते हैं कि बहुत सारे ऐसे मॉन्यूमेंट्स हैं हमारे देश में, स्मारक हैं, लोगों ने वहां पर, मतलब आप अपनी सहेली के साथ गए हैं, आपको बहुत ज़्यादा प्यार आ रहा है, और प्यार कैसे दिखाते हैं? जमीन से एक पत्थर उठा, एक सुंदर सा दिल बनाया, उसमें तीर निकाला, ऊपर उनका नाम छापा, नीचे अपना नाम छापा, और बाद में दोनों अलग है लेकिन वहां पर प्यार छप गया उनका, है ना, मंजू रमेश टाइप का। तो यहाँ पर यही बोल रहा है कि जो भी आपके आसपास पब्लिक प्रॉपर्टी दिखाई देती है, सार्वजनिक संपत्ति दिखाई देती है, आपका दायित्व बनता है आप उसकी रक्षा करें और किसी भी तरीके की हिंसा से अपने आप को दूर रखें। Protect public property property and stay away from violence, ये आपकी ड्यूटी है। नेक्स्ट क्या बोल रहा है आपका अगला आ, आपका ड्यूटी टेंथ ड्यूटी है, यहीं तक थोड़ा सा आपको एफर्ट करना है, ग्यारहवां ऐसे ही रटा देंगे आपको। व्यक्तिगत और सामूहिक गतिविधियों के सभी क्षेत्रों में उत्कर्ष की ओर बढ़ने का प्रयास करें, जिससे राष्ट्र निरंतर बढ़ते हुए प्रयत्न और उपलब्धि की नई ऊंचाइयों को छू ले। तो ये बोल रहा है कि हमारे देश के लोगों का ये कर्तव्य होना चाहिए। मैम आप पढ़ाते पढ़ाते यूजलेस वर्ड्स का यूज करते हैं, एक्चुअली आपको लगता होगा यूजलेस, मुझे नहीं लगता है यूजलेस, मैं आपको उस लैंग्वेज में समझाने की कोशिश करती हूँ जिससे आपके दिमाग में सेट हो जाए, ठीक है। और ऐसा कोई वर्ड हम यूज नहीं करते जिससे किसी को आपत्ति आपत्तिजनक वर्ड नहीं होता है, तो बहुत पेशेंस के साथ पढ़िए, कोई बात नहीं। कई बच्चे बहुत स्मार्ट होते हैं, उनको कोई स्टोरी की जरूरत नहीं पड़ती है, कोई कई हमारे जैसे होते हैं नालायक जिनको स्टोरी बनानी पड़ती है, तो इसीलिए ताकि आप ईजिली उन चीज़ों को याद कर सकें। रूही जी, रानी जी, गुड इवनिंग भाई। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट क्या बोल रहा है यहाँ पर, व्यक्तिगत और सामूहिक गतिविधियों के क्षेत्र में उत्कर्ष की ओर बढ़ने का प्रयास करें। यानी हमारे देश के लोगों का कर्तव्य है कि आप कोई काम चाहे इंडिविजुअल करें चाहे ग्रुप में करें, आप बिल्कुल पीक लेवल पर जानो, जाने की कोशिश करें, सम, मतलब आप ये सोचे कि मुझे इसमें बहुत बेस्ट परफॉर्म करना है। जैसे अभी आप सोच रहे हैं कि भाई एक एग्जाम दे लूं, एक सरकारी नौकरी मिल जाए, कोई भी एक एग्जाम में एक सरकारी नौकरी एक ही मिल जाए, बस मिल जाए जैसे तैसे, उसके लिए आप प्रेयर कर रहे हैं, पढ़ नहीं रहे, एफर्ट नहीं। एक्चुअली आपका क्या होना चाहिए था ड्यूटी, कि चाहे आप कोई भी काम करें, चाहे इंडिविजुअल आप किसी जॉब की प्रिपरेशन करें, किसी एग्जाम की प्रिपरेशन करें, या फिर आप ग्रुप में कोई काम कर रहे हैं, कोई भी एज अ टीम आप कोई काम करें, आप उसमें उत्कर्ष की ओर पीक लेवल पर आप, आप ये मत सोचो कि करना है, आप ये सोचो कि सबसे बेस्ट करना है। ये मत सोचिए कि एग्जाम निकालना है इस बार यूपी पीसीएस, एमपी पीसीएस, बिहार पीसीएस निकालना नहीं, इस बार ये सोचो टॉप टेन में लाना है। तो ये बोल रहे हैं कि आपके अंदर वो वो है एनर्जी, आपके अंदर वो क्वालिटी है, तो आप सामूहिक या व्यक्तिगत रूप से कोई भी काम करते हैं, आपकी ड्यूटी है कि आप उसमें बिल्कुल पीक लेवल पर जाएं, ताकि आप अगर ऐसा परफॉर्म करेंगे तो देश अपने आप क्या हो जाएगा, डेवलप हो जाएगा। ठीक है, सभी के समझ में आ गया, क्लियर हो गया। सेम पॉइंट यहाँ इंग्लिश में लिखा है, make continuous effort to progress towards excellence in all sphere of individual and collective activities so that the nation touches new heights of ever increasing effort and achievement. तो आप ऐसा करिए ताकि हमारा देश जो है वो एक नई हाइट, नई ऊंचाइयों को छू सके। चलिए क्लियर हो गया, सभी के समझ में आ गया। तो ये थे हमारे दस मूल कर्तव्य। अंकित यादव जी, मैम मैराथन लाओ, बिल्कुल मैराथन हम कंडक्ट करा रहे हैं। इस वीक भी आपका हिस्ट्री ही होगा क्योंकि हिस्ट्री का एंशिएंट पार्ट कवर हुआ है, वो एक बार हम कंप्लीट करा दें मैराथन में। संडे शाम पांच बजे से लेके रात ग्यारह बजे तक मैं आपके साथ जुड़ी रहूंगी। पॉलिटी नेक्स्ट वीक कराएंगे, पहले हम एंशिएंट पूरा कर ले, ठीक है। लास्ट फंडामेंटल ड्यूटी जो ओरिजिनल नहीं थी, ओरिजिनल मतलब जिस फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट 1976 में जोड़ा गया था उसमें ये नहीं था। इसे कब लाया गया मैं आपको बताती हूँ। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में ये व्यवस्था थी, कहाँ व्यवस्था थी मैं आपको बता दूं, संविधान के भाग चार में व्यवस्था थी। भाग चार का एक आर्टिकल था, आर्टिकल 45, जिसमें लिखा हुआ था कि 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा दी जाएगी। जो भी बच्चे 6 से 14 साल तक के बच्चे हैं उनको निःशुल्क शिक्षा दी जाएगी। लेकिन क्योंकि ये पार्ट फोर में लिखा था और पार्ट फोर जो है नॉन जस्टिसिएबल है, यानी भाग चार में लिखा हुआ अधिकार अगर आपको नहीं मिलता है तो आप इसके लिए कोर्ट नहीं जा सकते। सरकार धीरे धीरे इतने से इतने वर्ष तक के बच्चों को फ्री एजुकेशन प्रोवाइड कराएगी। ओके, ये बात थी, लेकिन कंपल्सरी नहीं है। लेकिन 93 में एक केस आता है जहां सुप्रीम कोर्ट ने मेन का सॉरी मैं नाम भूल रही हूँ, तो 93 में एक केस आता है, मोहिनी, सॉरी मोहिनी आ, का एक केस आता है। मोहिनी एक लड़की होती है जिन्होंने मेडिकल का एंट्रेंस दिया था और जहां पर उन्होंने बात की थी राइट टू एजुकेशन। उसके बाद एक और का केस आया जहां पर अपने जजमेंट में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जो राइट टू एजुकेशन है छह से चौदह वर्ष तक के बच्चों को शिक्षा, ये एक्चुअली पार्ट फोर में नहीं होना चाहिए, ये आपका फंडामेंटल ड्यूटी होना चाहिए, ये मौलिक अधिकार होना चाहिए, इनफैक्ट ये आपका राइट टू लाइफ होना चाहिए, क्योंकि अच्छी शिक्षा ही आपको अच्छा जीवन देगी। अगर अच्छा शिक्षा नहीं है तो अच्छा लाइफ नहीं है, यानी इनडायरेक्टली आपका राइट टू लाइफ छिनेगा। तो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट के बाद हमारी पार्लियामेंट ऑफ इंडिया ने एक संशोधन किया। कौन सा संशोधन था? 86th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, छियालीसवां संविधान संशोधन। और किस साल किया गया इसे? 2002 में। तो 2002 में 86th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट किया और इस अमेंडमेंट से जो बात अनुच्छेद 45 भाग 4 में लिखा था, 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों को शिक्षा का अवसर देना, इसे कहां डाल दिया गया? संविधान के पार्ट 3 में। किस आर्टिकल में? तो एक नया आर्टिकल बना दिया गया आर्टिकल 21 ए, और लिख दिया गया कि अब 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों को निःशुल्क अनिवार्य शिक्षा दी जाएगी। ओके, यहां तक क्लियर हो गया। तो जो चीज यहां थी यहां से यहां चले गए, समझ में आ गया, क्लियर है। तो अब भाई 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों को अगर शिक्षा नहीं मिलेगी तो वो कहाँ जा सकते हैं? वो सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं। क्लियर हो गई ये बात। अब जहां ये बात लिखी गई थी वहां क्या लिखेंगे? तो 6 से 14 वर्ष तक के बच्चे तो फंडामेंटल राइट में कवर हो गए। ड्यूटीज सॉरी डीपीएसपी में क्या लिख दिया गया? 6 वर्ष से कम उम्र के बच्चों के लिए व्यवस्था कर दी गई कि चलो 6 से 14 वालों तक को तो कंपल्सरी एजुकेशन मिल रहा है, लेकिन 6 साल से कम उम्र के बच्चों को हम धीरे धीरे एजुकेशन देने की कोशिश करेंगे। और जो आप आंगनबाड़ी केंद्र देखते हैं, कंपल्सरी नहीं है, गवर्नमेंट ने पॉलिसी बनाकर क्रिएट किया है, वो एक्चुअली आर्टिकल 45 के अंदर ही स्टैब्लिश है। ओके, सभी के समझ में आ गया। अब ये तो बात किसकी कर रही हूं मैं, पार्ट 4 ए की कर रही हूं। तो अब आ जाते हैं हमारे भाग 4 क पे। पार्ट 4 ए एक्चुअली क्या बोलता है? तो कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट 4 ए प्रोविजन करता है, जिस संशोधन से इसे जोड़ा गया, इसी संशोधन से पार्ट 4 ए के आर्टिकल 51 ए में टोटल आपके 10 कर्तव्य थे और इसमें 11वां कर्तव्य जोड़ा गया। अब ये 11वां कर्तव्य क्या है? 11th फंडामेंटल ड्यूटी क्या थी? तो जहां यहां लिखा गया था 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों को निःशुल्क अनिवार्य शिक्षा दी जाएगी, वहीं इसी के साथ यहां पर जोड़ दिया गया कि अब 6 से 14 वर्ष तक के जो बच्चे हैं उनके पेरेंट्स की, उनके गार्जियन की हम ड्यूटी दे रहे हैं कि वो अपने बच्चों को शिक्षा का अवसर उपलब्ध कराएंगे। अवसर का क्या मतलब है? भले सरकार ने स्कूल खोल दिया, फ्री एजुकेशन के लिए टीचर्स अपॉइंट कर दिए, आपके लिए फ्री में बुक्स ला दिए, फ्री में ड्रेस प्रोवाइड करा दी, लेकिन सरकार अब घर घर जाके बच्चों को थोड़ी उठा कर लाएगी। तो सरकार क्या बोल रही है कि हमने व्यवस्था कर दी है, बच्चों को स्कूल तक पहुंचाना आपकी ड्यूटी है। तो यहां पर कॉन्स्टिट्यूशन में इसी अमेंडमेंट से जोड़ दिया गया पार्ट फोर ए का आर्टिकल 51 ए का इलेवेंथ ड्यूटी, जिसमें लिख दिया गया कि 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों के माता पिता या जो भी उनके गार्जियन हैं उनकी ड्यूटी होगी कि उन्हें सुबह कूट कूट के उठाएं, नहलाए धुलाएं, उनका बैग पैक करें, लंच डालें और उनको स्कूल में रख कर आएं, ताकि सरकार उन्हें उनका फंडामेंटल राइट दे सके। यही बात बोलता है ये। तो आपको स्टोरी समझ में आ गई, इसे क्यों जोड़ा गया है, ये कहाँ से लिंक है, तो जिससे इसे जोड़ा गया था इसकी पूर्ति के लिए इसे भी यहाँ पर ड्यूटीज में ला दिया गया। अब मैं आपको पढ़ के सुना देती हूँ एक्चुअली क्या बोल रहा है, ध्यान रहेगा ना। तो बाकी सारी ड्यूटीज 1976 में लाई गई थी, लेकिन एक्चुअली ये ड्यूटी हमें कब दिखाई देती है, ये ड्यूटी दिखती है 2002 में। तो क्या बोल रहा है, 6 से 14 वर्ष तक की उम्र के बीच अपने बच्चों को शिक्षा का अवसर उपलब्ध कराना, to provide opportunities for education to their children between the age of six to fourteen years. यह कर्तव्य इसे कब जोड़ा गया था, छियासीवां संविधान संशोधन 2002 के द्वारा इसे जोड़ा गया। This duty was added by the 86 Constitutional Amendment Act 2002। और इसी के साथ आपके 11 मौलिक कर्तव्य हमने निपटा दिए। ओके, तो अब आपका होमवर्क है, आप लोग अच्छे से याद करके आएंगे। दो दो का जो जोड़ा बनाया था, इन जोड़े को पांच ही बन रहे हैं, इसको अच्छे से रिवाइज करके आएंगे और लास्ट वाला आपको इजीली याद हो जाएगा। तो टोटल प्रेजेंट में 11 फंडामेंटल ड्यूटीज है। नेक्स्ट, अभी ये टॉपिक कंप्लीट नहीं हुआ है, मैं आपको बताऊंगी फंडामेंटल ड्यूटीज की विशेषताएं क्या हैं, इसके फीचर्स क्या है, इसकी इसको क्यों क्रिटिसाइज किया जाता है और कंपैरिजन करके भी बताऊंगी, लेकिन वो आज नहीं, वो हम कवर करेंगे कल के सेशन में। उसके पहले भाई जिन भी बच्चों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, फटाफट आप लोग चैनल सब्सक्राइब कर देंगे, वीडियो को लाइक कर देंगे, वीडियो को शेयर कर देंगे और हाँ, टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करना मत भूलिएगा जिसका नाम है I S P C S by Adda247। और अब आ जाते हैं काम की बात पर। जैसा कि आपको पता है कि टेंथ ऑफ जनवरी से एम पी पी सी एस जो 2021 का नोटिफिकेशन आया था, जिसमें बताया गया था लगभग 283 पोस्ट है समथिंग, जिसके लिए इस बार मध्य प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन ने आपका स्टेट सिविल सर्विसेज के लिए वैकेंसी निकाली है। तो 10 जनवरी से इसके फॉर्म भरने चालू हो गए। आप में से जिन भी स्टूडेंट ने अभी तक अप्लाई नहीं किया है, पहले तो जाइए जाकर फॉर्म भरिए। I think ninth of February last date है, तो जल्दी जाके पहले फॉर्म अप्लाई करिए, चाहे आप एमपी से बिलोंग करते हैं या नहीं करते, फॉर्म भरो, पेपर दो, सिलेक्शन होगा, पढ़ो पहले, डिफिकल्ट नहीं है, वही उसी लेवल का हम आपको कवर करा रहे हैं, ठीक है। और ये जो है निश्चय बैच और एक एमपी पीसीएस प्रीलिम्स बैच, ये दो बैचेस लाए गए हैं आपके एमपी पीसीएस इस बार एग्जाम को टारगेट करते हुए। पहले मैं बता दूं 24 अप्रैल को इसका प्रीलिम्स कंडक्ट होने वाला है। तो जो बच्चे केवल प्रीलिम्स को टारगेट कर रहे हैं कि भाई पहले मैं ये फर्स्ट स्टेप क्लियर कर जाऊं, वो बच्चे हमारे मध्य प्रदेश पीसीएस प्री 2021-22 कंप्लीट बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। इस बैच के बारे में मैं आपको बता दूं, इसमें प्रीलिम्स का कंप्लीट सिलेबस आपका कवर कराया जाएगा। क्लासेस चलेंगी 4 टू 7 पीएम और ये बैच कब से स्टार्ट हो रहा है? सेकेंड ऑफ फरवरी। इस बैच का सब्सक्रिप्शन लेने के लिए आपको गूगल पर जाके टाइप करना है adda247 और वहां जाके सर्च करना है मध्य प्रदेश पीसीएस प्री 2022 बैच। और इस बैच को ज्वाइन करने के लिए, क्योंकि वहां पर आपको अमाउंट आई थिंक 9000 के अप्रॉक्स शो होगा, आपको व्यू ऑफर्स में जाके मेरा कोड अप्लाई करना है Y300। Y300 code apply करते ही 77% का डिस्काउंट मिल जाएगा और इस डिस्काउंट के बाद कंप्लीट एमपी पीसीएस प्रीलिम्स का बैच आपका हो जाएगा अप्रॉक्स 22-2300 में। तो भाई 22-2300 में आपको पूरा प्री का बैच प्रोवाइड कराया जा रहा है। सभी क्लासेस लाइव चलेंगी, बाइलिंगुअल चलेंगी और पीडीएफ क्लास के इमीडिएट बाद आपको मिल जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट मैं आपको बता दूं निश्चय 2.0 बैच के बारे में। तो जो बच्चे केवल प्री नहीं, क्योंकि प्री के बाद मेंस भी है, देन इंटरव्यू भी है, तो जो बच्चे ओवरऑल प्रिपरेशन करना चाहते हैं प्री मेंस दोनों की, 24 अप्रैल को तो प्री है, फाउंडेशन बैच आप हमारा ज्वाइन कर सकते हैं एमपीपीसीएस का। तो ये केवल प्रीलिम्स के लिए, ये प्री मेंस दोनों के लिए, इसका नाम है निश्चय 2.0। इस बैच को ज्वाइन करने के लिए भी आपको गूगल पर जाके थोड़ा सुन लो, काम की चीजें हैं, फोकस्ड होकर सुन लो। आपको गूगल पर जाके टाइप करना है adda247 और वहां जाकर आपको सर्च करना है निश्चय 2.0। ये कंप्लीट फाउंडेशन बैच है प्री मेंस दोनों का। इस बैच में आपको क्या-क्या मिलेगा, तो बैच फिफ्थ ऑफ जनवरी से स्टार्टेड है ऑलरेडी, 12 से 4 दो दो घंटे की दो क्लास लगेंगी और बैच चलेगा आपका बाइलिंगुअल। इसका जो टोटल अमाउंट है वो 11,000 है, लेकिन अगर आप व्यू ऑफर्स पर जाके कोड अप्लाई करते हैं Y300, 77% डिस्काउंट मिल जाएगा। और इसके बाद complete MP PCS foundation batch आपका हो जाएगा केवल 2700 में। तो 2700 में फाउंडेशन मिल रहा है, 2500 के आसपास प्री मिल रहा है, तो बेस्ट तो है फाउंडेशन, लेकिन फिर भी जो बच्चे प्री टारगेट करना चाहते हैं आप इसको देखेंगे, क्योंकि ये प्रीलिम्स स्पेसिफिक होगा और जबकि ये प्री मेंस दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ पे कवर कराया जाएगा। ओके, अब जो बच्चे यूपी पीसीएस इस साल तैयारी करने वाले, मोस्ट प्रोबेबली एक हफ्ते तक यूपी पीसीएस का कैलेंडर आ जाएगा। ओके, और जिसमें बता देगा इस बार का यूपी पीसीएस प्रीलिम्स मेंस कब होना है। ठीक है, तो जो बच्चे इस बार यूपी पीसीएस की तैयारी करें, जून तक आपका एग्जाम कंडक्ट होगा प्रीलिम्स, तो उनको टारगेट करते हुए फाउंडेशन बैच लाया प्री कम मेंस का, जिसका नाम है संकल्प 2.0। और जो बच्चे बीपीएससी की तैयारी करें, आपको पता है कि 2021 में सिक्सटी सेवन्थ बीपीएससी का नोटिफिकेशन आ चुका था, एग्जाम मोस्ट प्रोबेबली अप्रैल में होगा और सिक्सटी एट्थ का भी जल्दी नोटिफिकेशन आएगा। तो जो बच्चे सिक्सटी सेवन्थ या सिक्सटी एट्थ को टारगेट कर रहे हैं उनके लिए लाया गया चाणक्य 2.0। तो फॉर, uh, यूपीपीसीएस फाउंडेशन संकल्प 2.0, बीपी, uh, बीपीएससी फाउंडेशन चाणक्य 2.0, दोनों में प्री मेंस दोनों है, लेकिन ये यूपी के लिए, ये बिहार के लिए। इन बैचेस का सब्सक्रिप्शन लेने के लिए भी गुड नाइट नहीं, रुको, कहाँ जाना है आपको? गूगल पर जाके टाइप करना adda247 और वहां जाके बैचेस को सर्च करना है। संकल्प 2.0, चाणक्य 2.0 ज्वाइन करने के लिए मेरा कोड अप्लाई करना Y300, 77% डिस्काउंट मिल जाएगा। कंप्लीट बैच आपका हो जाएगा केवल और केवल 2700 में। 2700 में पूरा बैच मिल रहा है, लाइव क्लासेस, पीडीएफ सब कुछ प्रोवाइडेड। देरी मत करो, जाके ज्वाइन करो, क्योंकि आप धक्का धक धक्का धक वैकेंसी आएंगी, क्लासेस सॉरी आपके वैकेंसीज आएंगी, एग्जाम होंगे, तो आप लापरवाही मत करो। अप्रैल से कंटिन्यूस आपको पेपर देखने को मिलेंगे। state pcs हो गया, यूपीएससी हो गया, तो देरी मत करो, इन चार महीने को अच्छे से आप लोग यूटिलाइज करो। और जो बच्चे यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हैं, आप सभी को मैं बता दूं बेस्ट ऑप्शन है ये महापैक। ओके, यूपीएससी का महापैक बेस्ट ऑप्शन है। I think fifty fifty thousand approx इसका अमाउंट है, लेकिन इसका सब्सक्रिप्शन लेने के लिए भी आपको गूगल पर जाके टाइप करना है adda247, वहां जाके आपको सर्च करना है यूपीएससी का महापैक, जो यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, और व्यू ऑफर्स में जाके मेरा कोड अप्लाई करना है Y300। इसे अप्लाई करते ही ये लगभग जो बैच है इसमें 77% का डिस्काउंट मिल जाएगा और ये कंप्लीट बैच आपका हो जाएगा केवल और केवल 13,000 में, 13,000 में पूरा यूपीएससी का महापैक मिल रहा है। तेरह हजार में जो यूपीएससी का महापैक मिल रहा है, मैं आपको बता दूं ये तेरह हजार आपको एक बार पे करने की जरूरत नहीं है, आपको ईएमआई की सुविधा दी गई है, इंस्टॉलमेंट में ये आप पेमेंट कर सकते हैं। दूसरी चीज है क्या ये महापैक? तो भाई पूरे एक साल तक हम यूपीएससी का फाउंडेशन बैच जो हमारा चल रहा है, प्रारंभ बैच, प्री मेंस का फाउंडेशन बैच ऑलरेडी चल रहा है, वो इसमें आपको फ्री मिलेगा। एक साल तक जो भी हम कोर्सेज ला रहे हैं, चाहे प्रीलिम्स का चाहे मेंस का, में साथ में ऑप्शनल की कोचिंग भी हमने प्रोवाइड कराई है, तो ऑप्शनल भी इसमें इंक्लूडेड है। तो एक साल तक आपका foundation batch free, pre mains के जो अलग से बैच लाएंगे वो फ्री, ऑप्शनल की क्लासेस फ्री, और प्लस जैसे ही आप इस महापैक का सब्सक्रिप्शन लेंगे इमीडिएट आपको मिल जाएगा वीडियो कोर्स। वीडियो कोर्स मतलब यूपीएससी का पूरा रिकॉर्डेड कोर्स हम आपको इमीडिएट प्रोवाइड करा देंगे। वो रिकॉर्डेड कोर्स है, आप उसे कभी भी देख सकते हैं। लेकिन लाइव क्लासेस जो मैंने आपको बताया, हमारा फाउंडेशन है, प्रारंभ बैच हो गया, या फिर हमारे प्रीलिम्स के बैच लाए जाएंगे, मेंस के बैच लाए जाएंगे, मॉक इंटरव्यूज कंडक्ट कराए जाएंगे, वो सब किस में इंक्लूड होगा, इन लाइव क्लासेस में इंक्लूड होगा। इनफैक्ट यहाँ पर आपको टेस्ट सीरीज भी प्रोवाइड कराई जा रही है प्री मेन्स की, तो कंप्लीट पैकेज है। ई बुक्स भी प्रोवाइड कराया जा रहा है, बिल्कुल देरी मत करो। बारह महीने की वैलिडिटी के साथ मिल रहा है और तेरह हजार आप देख रहे हो एक साल के लिए। अगर आप ऑप्शनल लेने जाओ पचास हजार साठ हजार से तो ऑप्शनल भी कम नहीं मिलता है मार्केट में। यहाँ पर तो आपका इसी तेरह हजार में ऑप्शनल भी है, प्री मेंस के सारा सिलेबस कवर हो रहा है, है ना। तो बेस्ट है ये recorded videos plus test series. Test series ही मार्केट में देखोगे पच्चीस पच्चीस हजार की टेस्ट सीरीज मिल रही है, केवल तेरह हजार में यहाँ पे सब कुछ इंक्लूडेड है। तो बेस्ट ऑप्शन है, जो भी बच्चे प्रिपरेशन कर रहे हैं या करना चाह रहे हैं तो आप लोग जाइए, जाकर इसका सब्सक्रिप्शन लीजिए। मैंने तरीका आपको बता दिया। अब बताओ भाई, किसी को कोई डाउट है? अदरवाइज हम आगे बढ़ेंगे।
क्लियर हो गया भाई, सभी के समझ में आ गया? Telegram link, okay, Telegram group का नाम है हमारा I S P C S by Adda 247। तो आप लोग जाके टेलीग्राम ग्रुप को सर्च कर लेंगे अपने टेलीग्राम पे I S P C S by Adda 247, वो मिल जाएगा, उसे आप ज्वाइन कर लेंगे। तो चलिए फिर आज के सेशन को हम यही रोक देंगे। कल मिलेंगे हम शाम को 7 बजे वापस हमारे इस सेशन के साथ, और संडे शाम 5 बजे हमारी मैराथन होगी हिस्ट्री की, तो उससे जुड़ना मत भूलिएगा। और अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लग रही है तो प्लीज़ इसी तरह से आ, हमारी वीडियोस को प्यार दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, जितना ज़्यादा हो सके वीडियो को शेयर करें। हाँ जी भाई, अपना ध्यान रखिए क्योंकि कोविड का टाइम पीरियड है, तो घर में रहो, सेफ रहो, पढ़ो, डट के पढ़ो, पूरा एनर्जी पढ़ाई में लगाओ, क्योंकि 3-4 महीने में आपके थोक में एग्जाम्स कंडक्ट होने वाला है। तो चलिए फिर आज के सेशन को हम यही रोकते हैं, कल मिलेंगे सेम टाइम पे। Thank you.